दुनिया में कोई भी एलिमेंट कोई भी बॉन्ड क्यों बनाता है? स्टेबल होने के लिए। स्टेबल कैसे होता है? ऑक्टेट पूरा करने के लिए। तो जब भी बॉन्ड बनाएगा तो ऑक्टेट पूरा करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन लेगा या इलेक्ट्रॉन देगा। कोई भी एलिमेंट अगर अपनी प्योर फॉर्म में है, प्योर फॉर्म में मतलब बॉन्ड नहीं बना रहा किसी और एलिमेंट से, तो बेटा जब बॉन्ड ही नहीं बना रहा किसी और एलिमेंट से तो क्यों इलेक्ट्रॉन देगा, क्यों इलेक्ट्रॉन लेगा? किसी भी सबस्टांस का एक मोल कितने मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है उतना ही उसका एन फैक्टर होता है। यहां पे सल्फर देख लेना प्लस टू में होगा ऑक्सीडेशन स्टेट, यहां निकाल लेना प्लस ढाई, तो ले पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया ना, तो ऑक्सीडेशन हुआ है। हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं बेटा आप लोग? I hope सब बढ़िया होगे, बिंदास होगे और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होगे। मेरा नाम है दीपक वशिष्ठ और मैं हूं आपका फिजिकल chemistry का टीचर, और मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने बच्चों का इस अमेजिंग सी सीरीज में जिसका नाम है mind map series for NEET aspirant. तो बेटा जी आज हम लोग करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर जिससे हर साल एक या दो क्वेश्चन बेटा डायरेक्टली आते ही आते हैं। तो आज का ये सेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है neet 2024 की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, और बहुत छोटे से टाइम में बहुत शॉर्ट अपन रिवीजन करेंगे। मैं आपको शॉर्टकट्स भी बताऊंगा मेरे बेटा, कैसे redox reaction को बैलेंस करते हैं, ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हैं। आज बहुत कुछ आप सीखने जा रहे हो, बहुत कम टाइम में ये रिवीजन करने के लिए आपके लिए बहुत यूजफुल सेशन होने वाला है बेटा। तो चलो शुरू करें। तो बेटा शुरू करते हैं, मेरे सारे बच्चे अब तैयार हैं, तो देखते हैं आज की क्लास में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। तो आज की क्लास में मेरे बेटा मैं आपको बताऊंगा ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट भी बोलते हैं इसको बेटा, redox reaction कैसे पहचानना है, क्या होता है redox reaction, ये सब करेंगे। फिर बेटा जिसमें आपको हमेशा से बहुत प्रॉब्लम आती थी, आपको प्रॉब्लम आती थी बैलेंसिंग कैसे की जाती है redox reaction की, तो ये भी आज हम लोग बहुत अच्छे से सीखने वाले हैं और इसको शॉर्टकट तरीके से करना सिखाऊंगा। आप रिएक्शन को देखते ही बता दोगे redox reaction को कि ये यहाँ पे ये नंबर लगाओ, यहाँ पे ये नंबर, और बैलेंस हो जाएगा मेरे बेटा, बहुत बढ़िया। और उसके बाद रिडॉक्स टाइट्रेशन जिसमें आता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट, इन्हीं के सारे फंडे हम लोग आज की क्लास में करेंगे। तो शुरू करें। और मैं एक बस आगे बढ़ने से पहले अपने बच्चों से एक चीज बोलना चाहूंगा मेरे बेटा, ये आपका मिनिमम पॉसिबल टाइम में रिवीजन करने का एक तरीका है। अगर आपको बहुत डिटेल में इसको जानना है तो बैचेस के अंदर मेरे बेटा वहां बहुत डिटेल में हम लोगों ने कराया हुआ है, बट हाँ उसके बावजूद भी ये बहुत यूजफुल होगा आपके लिए रिवीजन करने के लिए। तो शुरू करें बेटा redox reaction. तो चलो शुरू करते हैं, अब ध्यान से देखेंगे। तो भाई सबसे पहले मैं redox reaction क्या होता है ये बताने से पहले आपको ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है ये आपको समझना पड़ेगा। ठीक है भाई, क्या होता है ऑक्सीडेशन नंबर? तो चलो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, वन टू वन इंटरेक्शन करना है मेरे बेटा, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं बोल रहा हूं, आप भी वहां से बोलो, मुझे आवाज आ जाएगी। ठीक है, तो भाई क्वेश्चन ये उठता है कि सर ऑक्सीडेशन नंबर क्या है? तो अब मुझे आप लोग एक चीज बताओ, दुनिया में कोई भी एटम बॉन्ड क्यों बनाता है? जल्दी से बोलो, दुनिया में कोई भी एटम बॉन्ड क्यों बनाता है? आपको पता है स्टेबल होने के लिए। एटम स्टेबल कैसे हो सकता है? जब वो अपने आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे कर लेता है। याद करो लुईस का ऑक्टेट रूल कि दुनिया में कोई भी एटम अपना आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करना चाहता है, और अगर आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तो वो स्टेबल हो जाता है। बिल्कुल, तो दुनिया में कोई भी एटम बॉन्ड इसलिए बनाना चाहता है लुईस के अकॉर्डिंग ताकि उसके आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएं। तो ठीक है भाई, अब भाई मान लो आपको मैंने एक एलिमेंट ले लिया ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर बोलो आठ होता है, मतलब इसमें आठ प्रोटॉन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे बेटा? आठ। ठीक है, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन लिख सकते हैं टू सिक्स। बिल्कुल सर, तो इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं आपको? छह इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। ओहो, बट ये तो बेटा फिर स्टेबल नहीं होगा। स्टेबल तो तब होगा जब आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। तो बेटा आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन करने के लिए ये दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा बेटा। बिल्कुल सर, तो ऑक्सीजन जब भी बॉन्ड बनाता है तो अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए उसको दो इलेक्ट्रॉन लेने पड़ेंगे बेटा, तो वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेता है। एटम तो एज अ होल न्यूट्रल होता है। हाँ सर, तो जैसे ही उसने दो इलेक्ट्रॉन लिए तो ऑक्सीजन के एक एटम पर माइनस टू चार्ज आ जाएगा, नहीं आ जाएगा? हाँ सर, भाई एटम में तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर, आठ प्रोटॉन आठ इलेक्ट्रॉन, तो पॉजिटिव नेगेटिव बराबर, तो न्यूट्रल था। बट ऑक्टेट पूरा करने के लिए इसको दो इलेक्ट्रॉन लेने पड़ेंगे अपने आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन करने के लिए, तो दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा ले लिए तो ऑक्सीजन के एटम पे माइनस टू चार्ज आ गया। हाँ सर, तो भाई एक सिंगल एटम पर जो चार्ज आ जाता है ड्यू टू लॉस और gain of electron during bond formation, इसी चार्ज को हम बोलते हैं बेटा ऑक्सीडेशन नंबर या ऑक्सीडेशन स्टेट। मैं फिर से रिपीट करता हूं, एक एग्जांपल से और समझाता हूं बेटा। ऑक्सीजन जब भी बॉन्ड बनाएगा अपने आउटर मोस्ट सेट में, शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन लेना पड़ेंगे ना। हाँ, तो एटम ने दो इलेक्ट्रॉन लिए तो बेटा माइनस टू चार्ज आ गया इस एटम पे। तो सिंगल एटम पे कितना चार्ज आया ड्यू टू लॉस और gain of electron during bond formation, इसी को अपन बोलते हैं ऑक्सीडेशन नंबर या ऑक्सीडेशन स्टेट। एक एग्जांपल से और कराता हूं बेटा जी, मान लो मैग्नीशियम है, आप लोग बोलो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? सर बारह होता है, तो बारह प्रोटॉन है मैग्नीशियम में, तो बारह ही इलेक्ट्रॉन होंगे। चलो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो मेरे साथ मिलकर, दो आठ दो, तो आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल। अब इसको आठ करने के लिए या तो इन छह इलेक्ट्रॉन और लेने पड़ेंगे या ये दो इलेक्ट्रॉन छोड़ दे। अगर ये दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा तो बेटा ये शेल तो गायब हो गया, फिर आउटर मोस्ट यही बचेगा, तो उसमें तो आठ हो जाएंगे। तो अब आप मुझे बताओ, दो इलेक्ट्रॉन छोड़ना आसान है या छह इलेक्ट्रॉन लेना? दो इलेक्ट्रॉन छोड़ना आसान है। तो मैग्नीशियम जब भी बॉन्ड बनाएगा तो बेटा वो दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, एटम तो न्यूट्रल होता है, दो नेगेटिव चार्ज छोड़ दिया, दो इलेक्ट्रॉन इसने अगर छोड़ दिया तो बेटा मैग्नीशियम के एटम पे प्लस चार्ज आ जाएगा, प्लस टू चार्ज आ जाएगा। तो हम बोलेंगे कि मैग्नीशियम के एटम पे प्लस टू चार्ज आ गया, इसी को बोलते हैं बेटा ऑक्सीडेशन नंबर। आ गया समझ में? कोई भी एटम जब बॉन्ड बनाता है तो अपने आउटर मोस्ट शेल में ऑक्टेट पूरा करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन देता है या इलेक्ट्रॉन लेता है, उसकी वजह से उस सिंगल एटम पर कुछ चार्ज आ जाता है। तो इसी सिंगल एटम पे जो चार्ज होता है इसी को अपन बोलते हैं ऑक्सीडेशन नंबर या ऑक्सीडेशन स्टेट। एक अब आप बताओगे, मैंने नहीं बताना। सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर 11, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 281। तो ये आउटर मोस्ट शेल में ऑक्टेट पूरा करने के लिए या तो सात लेना चाहेगा या एक छोड़ना। आसान क्या है, एक छोड़ना। तो सोडियम एक इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है बेटा, तो एटम तो न्यूट्रल है, अगर एक इलेक्ट्रॉन छोड़ा तो एक नेगेटिव निकल गया, तो इस पे एक पॉजिटिव आ गया। हाँ सर, तो लो इस सिंगल एटम पर प्लस वन चार्ज आ गया ड्यू टू लॉस और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। यहां तो लॉस हुआ है, तो हम बोलेंगे सोडियम का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन है। आ गया समझ में? बहुत बढ़िया। तो ध्यान रखना, ऑक्सीडेशन नंबर किसी सिंगल एटम पे चार्ज को अपन बोलते हैं। It is a concept for single atom. Oxidation number किसी मॉलिक्यूल का नहीं होता, ऑक्सीडेशन नंबर किसी कंपाउंड का नहीं होता, ऑक्सीडेशन नंबर एक सिंगल एटम का कंसेप्ट है। बॉन्ड बनाते समय कोई भी एटम इलेक्ट्रॉन लेने या देने की वजह से उस सिंगल एटम पे कुछ चार्ज आ जाता है, तो हम बोलते हैं इस एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट इतनी है। यहां पे ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू है, यहां पे मैग्नीशियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है, यहां सोडियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन हो गई। आ गया समझ में? बहुत बढ़िया। अब मेरे बेटा तो आपको ध्यान रखना, व्हाट इज ऑक्सीडेशन नंबर। तो ऑक्सीडेशन नंबर होता है, oxidation number is the charge acquired by, ठीक है sir, it is the charge acquired by single atom, ठीक है sir, charge acquired by single atom. Single atom पे कितना चार्ज आ गया ड्यू टू लॉस और gain of electrons, okay, due to loss और gain of electron during bond formation. और बेटा एटम इलेक्ट्रॉन लेगा या देगा कब? जब वो बॉन्ड बना रहा है तभी वो अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहेगा। बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया। और ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा ध्यान रखना सिंगल एटम का होता है, it is the charge on single atom. देखो ना, it is the charge acquired by single atom.
तो oxidation number is a concept for, oxidation number is a concept for single atom. अच्छे से आ गया मेरे बच्चे को समझ में, तो ठीक है सर। किसी भी कंपाउंड में किसी भी एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होएगी, ऑक्सीडेशन नंबर बोलो या oxidation state, as of now दोनों सेम बात है बेटा। तो सर किसी भी कंपाउंड में किसी एटम की ऑक्सीडेशन नंबर या ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं सर, ये तो समझ में आ गया होता क्या है। अब मेरे बच्चे सब लोग बहुत बहुत ध्यान से देख लेना। और हाँ एक चीज और बता देता हूं मैं आगे बढ़ने से पहले, बहुत ध्यान से समझना है। अब आप कहोगे सर इलेक्ट्रॉन का कंप्लीट ट्रांसफर, कंप्लीट लॉस या कंप्लीट गेन तो आयोनिक बॉन्ड में ही होता है सर। सर आयोनिक बॉन्ड में ही कंप्लीट ट्रांसफर होता है, तो सर क्या चार्जेस तभी आएंगे जब आयोनिक बॉन्ड बनेगा? क्या कोवेलेंट बॉन्ड भी तो बनता है सर, वहां तो कंप्लीट ट्रांसफर नहीं होता है इलेक्ट्रॉन का, तो वहां ऑक्सीडेशन नंबर नहीं आते क्या एटम्स के ऊपर? आते हैं मेरे बेटा। कैसे समझो, मान लो बेटा एक कोवेलेंट बॉन्ड है, HCl है। HCl कैसे बनता है? हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन डुप्लेट पूरा करना चाहता है, ऑक्टेट नहीं। क्लोरीन में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं आउटर मोस्ट में, हाँ सर। तो देखो कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है, एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया क्लोरीन ने, एक हाइड्रोजन ने दिया, और दोनों ने फिर इक्वली शेयर कर लिया, हाँ सर। तो ले हाइड्रोजन का डुप्लेट पूरा हो गया, क्लोरीन का ऑक्टेट पूरा हो गया, और शेयरिंग से ये कोवेलेंट बॉन्ड बन गया। अब बच्चा सोचता है सर यहां तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ नहीं, यहां तो शेयरिंग हुई है, तो सर यहां तो कोई चार्ज आएगा ही नहीं एटम पे। नहीं मेरे बेटा, यहां भी आता है। कैसे? आपने पीरियोडिसिटी में एक चीज सीखी होगी, क्या? इलेक्ट्रोनिगेटिविटी। इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या होता है? अब इसको बहुत बहुत ध्यान से देखना मेरे बेटा जी। शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम बोलते हैं कि भाई दोनों इक्वली शेयर करते हैं, बट ऐसा होता नहीं है मेरे बेटा। क्लोरीन में सत्रह प्रोटॉन है क्योंकि एटॉमिक नंबर सत्रह है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है, तो एक ही प्रोटॉन है। तो मेरे बेटा क्लोरीन के न्यूक्लियस में ज्यादा प्रोटॉन है, तो इस इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ ज्यादा खींच के रखता है, हल्का सा अपनी तरफ खिसका के रखता है, जिससे इसके ऊपर हल्का सा पार्शियल माइनस चार्ज आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन से दूर चले गए, तो बेटा इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, बिल्कुल। और जो ऑक्सीडेशन स्टेट है, ऑक्सीडेशन नंबर, ये एब्सोल्यूट इलेक्ट्रॉनिक चार्ज नहीं होता, ये रिलेटिव चार्ज होता है। रिलेटिव, अगर मैंने इस पार्शियल माइनस को बोला कि भाई चार्ज ये माइनस वन है, तो बेटा रिलेटिव में ये हो जाएगा प्लस वन। तो हमेशा ध्यान रखना। और ये बेटा यहां पे हम बोलेंगे क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन है, हाइड्रोजन की प्लस वन है, इसका मतलब oxidation state complete electronic charge नहीं है, ये पार्शियल चार्ज भी हो सकता है, बट ये रिलेटिव है। तो अगर पार्शियल माइनस को माइनस वन बोला तो रिलेशन में ये हो जाएगा फिर प्लस वन, तो रिलेटिव चार्ज होता है। और कोवेलेंट बॉन्ड में भी डेवलप होता है बेटा ऑक्सीडेशन नंबर एटम्स के ऊपर।
और जब आयोनिक बॉन्ड बनते हैं तब तो होना ही होना है, कंप्लीट ट्रांसफर है वहां। बहुत बढ़िया। तो oxidation number is relative charge, इसको ध्यान रखना बेटा, ये सिंगल एटम पे चार्ज होता है। Oxidation number is relative charge. ठीक है सर, अच्छे से समझ में आ गया ऑक्सीडेशन नंबर क्या है। बिल्कुल समराइज कर लेते हैं जल्दी से मेरे बेटा। दुनिया में कोई भी एलिमेंट कोई भी बॉन्ड क्यों बनाता है? स्टेबल होने के लिए। स्टेबल कैसे होता है? ऑक्टेट पूरा करने के लिए। तो जब भी बॉन्ड बनाएगा तो ऑक्टेट पूरा करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन लेगा या इलेक्ट्रॉन देगा, उससे सिंगल एटम पे कुछ चार्ज आ जाता है। तो सिंगल एटम पे कितना चार्ज है उसी को बोलते हैं ऑक्सीडेशन नंबर। बॉन्ड बनाते समय एक्वायर करते हैं। आयोनिक बॉन्ड में भी मेरे बेटा आ सकता है ऑक्सीडेशन नंबर एटम के ऊपर, और कोवेलेंट बॉन्ड में भी आ सकता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब अपन लोग आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखना, मैं बार बार बोल रहा हूं ऑक्सीडेशन नंबर एक सिंगल एटम पे चार्ज होता है। ठीक है सर, अब कैसे निकालें सर? किसी भी कंपाउंड में किसी एक एटम पे चार्ज निकालना है तो कैसे निकालेंगे सर? तो बिल्कुल मत घबराना, आपको कुछ पॉइंट्स मेरे बेटा अपनी आत्मा में रखने होंगे संभाल के, तो आप किसी भी कंपाउंड में किसी एटम का आप आराम से निकाल लोगे मेरे बेटा। ठीक है, तो आपको बेटा कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हैं जो आपको दिमाग में रखनी है, उससे दुनिया के किसी भी एलिमेंट में आप ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लोगे किसी भी कंपाउंड में किसी एटम की। ऑक्सीडेशन नंबर एटम की होती है मेरे बेटा, इसको अपनी आत्मा में समा के रखना सारे लोग। ठीक है, तो सबसे पहली चीज, कोई भी एलिमेंट अगर अपनी प्योर फॉर्म में है, प्योर फॉर्म में मतलब बॉन्ड नहीं बना रहा किसी और एलिमेंट से, तो बेटा जब बॉन्ड ही नहीं बना रहा किसी और एलिमेंट से तो क्यों इलेक्ट्रॉन देगा, क्यों इलेक्ट्रॉन लेगा? समझो अब इस चीज को। जैसे मान लो आयरन है, प्योर आयरन कैसे रहता है? आयरन सॉलिड, किसी और एलिमेंट से बॉन्ड ही नहीं बना रहा तो क्यों इलेक्ट्रॉन देगा, क्यों इलेक्ट्रॉन लेगा? तो इस पे कोई चार्ज नहीं होगा मेरे बेटा, इस पे चार्ज जीरो रहेगा। हाँ सर, तो हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन नंबर जीरो है। कोई भी एलिमेंट अगर अपनी प्योर फॉर्म में, जैसे कॉपर, कॉपर सॉलिड, किसी और एलिमेंट से बॉन्ड नहीं बना रहा, कॉपर की प्योर फॉर्म है, जब बॉन्ड ही नहीं बना रहा तो काहे को इलेक्ट्रॉन देगा, काहे को इलेक्ट्रॉन लेगा, इस पे चार्ज जीरो रहेगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऐसी मान लो आपका सिल्वर है, अगर सिल्वर प्योर सिल्वर है तो इस पे भी जीरो। अब मान लो, अब प्योर ऑक्सीजन कैसे रहता है सर? प्योर ऑक्सीजन तो ऐसे रहता है सर, हाँ सर, O2 गैस। अब तुमको सर यहां तो बॉन्ड बना है सर, यहां तो बॉन्ड बना है सर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में, परंतु मेरे बेटा दोनों सेम एलिमेंट हैं, कोई ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, ना ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच पाता है ना ये खींच पाता है, तो ना इस पे कोई चार्ज आता है ना इस पे, तो इस एटम पे भी जीरो चार्ज रहेगा, इस पे भी जीरो चार्ज रहेगा। तो बेटा प्योर एलिमेंट कोई भी, कोई भी एलिमेंट अगर अपनी प्योर फॉर्म में तो मेरे बेटा उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो। मैं यहां जीरो लिखने का मतलब ये नहीं है कि O2 की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, नहीं, मॉलिक्यूल की नहीं होती ऑक्सीडेशन स्टेट मेरे बेटा। O2 में जो दोनों ऑक्सीजन एटम है उन पे चार्ज जीरो जीरो है, ये मतलब हुआ मेरे बेटा इसका, क्योंकि oxidation state is charge on single atom. ठीक है सर, ऐसे ही नाइट्रोजन की प्योर फॉर्म क्या है बेटा?
नाइट्रोजन रहता है N2 gas के रूप में, तो दोनों एटम पे जीरो जीरो चार्ज रहेगा। हाइड्रोजन, तो कोई भी एलिमेंट अगर अपनी प्योर फॉर्म में है तो उस पे ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो रहता है मेरे बेटा, ठीक है ना। तो इस पॉइंट को हमेशा अपनी आत्मा में रख लेना। Any element in its pure form, very good, in its pure form shows oxidation state of zero. बहुत बढ़िया सर जी, बिल्कुल आत्मा में समा गया। और बेटा दूसरा पॉइंट जो आपको याद रखना है, कभी भी अल्कली मेटल दिख जाए आपको, alkali metal without any exception उनका बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन लेना। सर कौन कौन से होते हैं अल्कली मेटल? तो घबराना मत मेरे बेटा, मैं बता देता हूं। अल्कली मेटल मतलब पीरियोडिक टेबल में जो फर्स्ट ग्रुप है बेटा, फर्स्ट ग्रुप, तो वो होते हैं लीना की रब से फरियाद, लीना की रब से फरियाद। फ्रेंशियम रेडियो एक्टिव होता है इसलिए इसको नहीं पढ़ते हैं। कहीं भी ये एलिमेंट दिख जाए, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, इसके एक एटम पे हमेशा प्लस वन रहता है विदाउट एनी एक्सेप्शन। बिल्कुल always show oxidation state of plus one. ठीक है सर, याद रहेगा जीवन भर। बिल्कुल। दूसरा आपको जो याद रखना है मेरे बेटा, अल्कलाइन अर्थ मेटल, दूसरे ग्रुप वाले, आप लोग बोलो उनका क्या रहेगा? देखो इससे क्या है ना, दुनिया के किसी भी, ये पांच छह पॉइंट पढ़ो, उससे क्या है ना, दुनिया के किसी भी कंपाउंड में किसी भी एटम का ऑक्सीडेशन नंबर निकाल दोगे। ठीक है, मजा आने वाला है। अल्कलाइन अर्थ मेटल होते हैं बेटा, बेटा मांगे कार स्कूटर, ठीक है <laughs> हाँ, बाप राजी, बहुत बढ़िया। ये रेडियम रेडियो एक्टिव होता है इसलिए नहीं पढ़ते हैं। Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, कहीं भी दिख जाए आंख बंद करके ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू लेना मेरे बेटा, ठीक है ना। हाँ, तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ प्लस टू, मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट होता है एक एटम पे चार्ज। बिल्कुल सर। चौथा मेरे बेटा याद रखना, जनरली साधारणतया ऑक्सीजन कहीं भी दिखे तो उसके एक एटम पे चार्ज माइनस टू लेता है, ठीक है। हाँ, oxygen generally minus two oxidation state show करता है, बट कुछ उसमें एक्सेप्शन भी है, वो मैं तरीका बता दूंगा अभी, ठीक है ना। तो जनरली ऑक्सीजन शो, साधारणतया आपको माइनस टू लेके ही चलना है। Generally oxygen shows oxidation state of, oxidation state of minus two, ठीक है बेटा। हाँ, except peroxide ion, except peroxide ion. अब सर ये पेरोक्साइड आयन क्या होता है बेटा? ये होता है O two two minus. अब सुनो, O two two minus है, दो ऑक्सीजन एटम पे माइनस टू है, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है? सिंगल एटम पे चार्ज। अगर दो एटम पे माइनस टू है तो एक एटम पे क्या होएगा? माइनस वन। तो इसमें मेरे बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन होती है परऑक्साइड में। देखो ना यहाँ पे ये परऑक्साइड आयन है, दो ऑक्सीजन एटम पे माइनस टू, तो एक ऑक्सीजन एटम पे माइनस वन होगा, एक एटम पे चार्ज ही ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो परऑक्साइड आयन जहां भी होगा तो ऑक्सीजन माइनस वन में होता है। सर हम कैसे पहचानेंगे? घबराना नहीं है, कहीं भी आपको ओ सिंगल बॉन्ड ओ दिख जाए, आंख बंद करके समझ जाना ये परऑक्साइड वाले हैं, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन और इसकी भी माइनस वन मेरे बेटा। एंड इसके अलावा मेरे बेटा होता है सुपरऑक्साइड आयन। ओके, क्या होता है सर सुपरऑक्साइड? सुपरऑक्साइड होता है मेरे बेटा, इस आयन को बोलते हैं O two minus one. आप सोच के बताओ अब इसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी? ऑक्सीडेशन स्टेट होता है सिंगल एटम पे चार्ज, तो दो ऑक्सीजन एटम पे माइनस वन है तो एक ऑक्सीजन एटम पे माइनस हाफ हो जाएगा। ओके सर, तो सर इसकी कोई पहचान है? नहीं, इसकी कोई पहचान नहीं है, बट ध्यान रखना जहां भी सुपरऑक्साइड होगा तो ऑक्सीजन की oxidation state minus half. But आपको अभी क्या करना है, आपको ऑक्सीजन हमेशा माइनस टू लेके चलना है। मैं तरीका बता दूंगा कैसे परऑक्साइड और सुपरऑक्साइड को पहचानना होता है, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया सब बच्चों को? बहुत बढ़िया। उसके बाद मेरे बेटा पांचवा होता है हाइड्रोजन जनरली शोज प्लस वन। कहीं भी हाइड्रोजन का एक एटम कोई भी दिख जाए तो हाइड्रोजन के एक एटम पे प्लस वन चार्ज मानना है बेटा। हाइड्रोजन जनरली साधारणतः, ठीक है भाई, hydrogen generally shows oxidation state of plus one, परंतु मेटल्स के साथ, मेटल्स से जब डायरेक्टली अटैच होगा तो फिर वो माइनस भी शो शो कर सकता है, minus one. Okay, hydrogen generally shows oxidation state of plus one except when attach to, except when attach to metals, ठीक है sir, except when attach to metals. अगर मेटल्स के साथ जुड़ा होता है तो मेरे बेटा माइनस वन शो कर देता है बेटा हाइड्रोजन। यहां तक समझ में आ गया सब लोगों को? बहुत बढ़िया। अभी इन पांच पॉइंट के आधार पे मैं आपको अब डिफरेंट डिफरेंट, अभी एक पॉइंट और बाकी है उसको अभी कराएंगे, बट इन पांच के आधार पे किसी भी कंपाउंड में किसी एक एटम पे कितना चार्ज है उसी को तो बोलते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट। कैसे निकालते हैं मैं आपको सिखा देता हूं। जो भी फंसने वाली चीजें थी वो सब अब मैं आपको क्लियर कर दूंगा, बिल्कुल परेशान नहीं होना है मेरे बेटा। अब ध्यान से देखते चलो, अब मजा आएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन neet में कई बार आया हुआ है कि भाई कोई कंपाउंड दे दिया उसमें किसी एक एलिमेंट का पूछता है कि बताओ इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है। तो बिल्कुल नहीं घबराना, सब लोग अब ध्यान से देखना। मान लो बेटा जी मैंने आपको दिया CO2, अब मैं कह रहा हूं CO2 में कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट होता है एक सिंगल एटम पे चार्ज। कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के लिए बोल रहा है, नहीं पता, मान लो X, let oxidation state, oxidation state होता है charge on one atom, let oxidation state of carbon be X.
मतलब एक कार्बन एटम पे चार्ज एक्स है, अगर आप देखें तो पूरे मॉलिक्यूल पर कोई चार्ज नहीं है। हाँ सर, तो बेटा कार्बन और ऑक्सीजन के जितने भी एटम हैं उन सबके चार्जेस को टोटल ऐड करेंगे तो टोटल चार्ज जीरो आ जाना चाहिए, क्योंकि देखो पूरे CO2 पर कोई चार्ज नहीं दिख रहा। हाँ, तो क्या करो, सभी एटम के चार्जेस को ऐड करो और उनका सम टोटल जीरो आना चाहिए, क्योंकि पूरे मॉलिक्यूल पे हमें कोई चार्ज नहीं दिख रहा है। बिल्कुल, कार्बन पे एक एटम पे मान लिया ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स, तो कार्बन के एक एटम पे चार्ज एक्स, एक ऑक्सीजन पे हम बता चुके हैं माइनस टू होता है जनरली। हाँ, अरे देखो ना, ऑक्सीजन का आपको माइनस टू लेके चलना है। <coughs> तो एक ऑक्सीजन एटम पे चार्ज माइनस टू, तो दो ऑक्सीजन एटम पे चार्ज क्या हो जाएगा, माइनस फोर। अरे एक ऑक्सीजन पे माइनस टू, तो दो ऑक्सीजन एटम पे, क्योंकि oxidation state is charge on one atom, तो दो ऑक्सीजन एटम पे माइनस फोर, टोटल चार्ज जीरो हो गया। हाँ, ऐड किया था ना, x प्लस माइनस फोर, तो माइनस हो गया, तो x बराबर प्लस फोर। कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट यहां प्लस फोर आ गई बेटा। बिल्कुल, जितना चार्ज मॉलिक्यूल पे दिख रहा है सभी एटमों के चार्जेस ऐड करो, उतने चार्ज के बराबर रख दो। अब चलो यहां आओ, <clears throat> आप लोगों को बताना है आई ओ थ्री माइनस, मैंने इसमें बोला आयोडीन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो। यहां पे मेरे बेटा टोटल चार्ज जीरो नहीं होएगा, पूरे मॉलिक्यूल पे देखो माइनस वन चार्ज है, तो सभी एटमों पे टोटल चार्जेस को ऐड करोगे तो बेटा नेट चार्ज कितना आना चाहिए, माइनस वन। तो आयोडीन की निकालनी है। <coughs> गला खराब है <laughs> तो आयोडीन की ऑक्सीडेशन स्टेट मान लो एक्स, तो एक एटम पे चार्ज एक्स, ऑक्सीजन के एक एटम पे होता है माइनस टू, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू, तो तीन पे हो जाएगा माइनस सिक्स, और बेटा नेट चार्ज माइनस वन है, देखना ऊपर, हाँ सर, तो एक्स आ गया प्लस फाइव, ये उधर जाके प्लस का हो गया। बिल्कुल सर, यहाँ पे आयोडीन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव है। चलो अब बाकी आप लोग बताते चलो, जल्दी जल्दी सॉल्व करो मेरे साथ साथ। के एम एन ओ फोर में मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, कुछ नहीं, जिसकी निकालनी है उसकी एक्स मान लो। मैंगनीज की मान ली एक्स, तो एक मैंगनीज पे charge X, potassium alkali metal है, लीना की, हाँ पोटेशियम अल्कली मेटल, एक एटम पे प्लस वन होता है, अल्कली पे हमेशा प्लस वन लेना है। एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, क्योंकि oxidation state is charge on one atom, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू तो चार पे हो गया माइनस आठ। टोटल चार्ज कुछ दिख नहीं रहा हमें, तो टोटल चार्ज जीरो रहा होगा, तो ये हो गया x minus seven, minus seven उधर जाके प्लस सेवन। बहुत बढ़िया। चलो अब यहां आओ, अब मैं कह रहा हूं ऑक्सैलिक एसिड है बेटा ये, अब मैं कह रहा हूं ऑक्सैलिक एसिड में कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालें, जल्दी से आओ। मान लो कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स, तो एक एटम पे चार्ज एक्स, तो दो एटम पे चार्ज दो एक्स। ध्यान रखना ऑक्सीडेशन स्टेट होता है एक एटम पे चार्ज। मान लिया कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स, तो कार्बन के एक एटम पे चार्ज एक्स, यहां दो एटम है तो दो एटम पे चार्ज दो एक्स होगा। एक हाइड्रोजन पे प्लस वन होता है तो दो पे प्लस टू। अरे देखो अभी बताया था ना, हाइड्रोजन का जनरली प्लस वन लेते हैं।
एक हाइड्रोजन पे प्लस वन तो दो हाइड्रोजन है तो प्लस टू, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है तो चार पे माइनस आठ, टोटल चार्ज जीरो होना चाहिए बेटा, पूरे मॉलिक्यूल पे कोई चार्ज नहीं है। तो ये हो गया टू एक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो, अरे माइनस एट प्लस टू, उधर जाके प्लस सिक्स हो गया, एक्स हो जाएगा प्लस थ्री। तो यहाँ कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट मेरे बेटा प्लस थ्री होगी, एक कार्बन एटम पे चार्ज प्लस थ्री होगा। बहुत बढ़िया। अब मेरे बच्चे और भी कर सकते हैं, चलो अब आप लोग बताएंगे, मेरे को नहीं बताना। मैं आपसे कह रहा हूं H two S O four में सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो, ठीक है, बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। N A two S two O three में सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो, कम ऑन करो, चलो सल्फर की निकालते हैं, जिसकी निकालनी है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट मान लो एक्स, लो सल्फर की मान ली मैंने एक्स, तो एक एटम पे चार्ज एक्स, एक ही एटम है यहाँ, एक हाइड्रोजन पे प्लस वन तो दो पर प्लस टू, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है तो चार पे माइनस आठ, टोटल चार्ज जीरो होना चाहिए, पूरे पे कोई चार्ज नहीं दिख रहा, तो x माइनस सिक्स बराबर जीरो, माइनस सिक्स उधर जाके प्लस सिक्स, सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है बेटा इस कंपाउंड में। यहां आ जाओ, सल्फर की मान लो x, सल्फर की निकालनी है, मान लो x, तो एक सल्फर पे चार्ज x, तो दो सल्फर पे चार्ज टू एक्स, एक सोडियम अल्कली मेटल है प्लस वन होगा तो दो सोडियम पे प्लस टू, एक ऑक्सीजन पे होता है माइनस टू तो तीन पे माइनस छह, total charge should be zero. तो बेटा टू एक्स हो गया, ये माइनस फोर उधर जाके प्लस फोर और एक्स आ गया प्लस टू। बिल्कुल यहां तक मेरे बच्चों को कोई दिक्कत नहीं होती है। ज्यादातर कंपाउंड में ऑक्सीडेशन नंबर अपन निकाल सकते हैं, जिस एलिमेंट का नहीं पता, मान लो उस एटम का ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स, बस फिर सॉल्व करके ओवरऑल चार्ज के बराबर रख देंगे। क्लियर हो गया यहां तक? बच्चा इसमें नहीं फंसता, बच्चा किन में फंसता है, मैं वो फंसने वाले शुरू करता हूं मेरे बेटा। अब सब लोग बहुत ध्यान से देखना, मैंने आपसे पूछा H two S O five में आप मेरे बच्चे सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो। मैंने आपसे बोला सी आर ओ फाइव में क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो। चलो पहले सी आर ओ फाइव निकालते हैं, ठीक है, बच्चा शुरू हो जाएगा। भाई क्रोमियम की कह रहा है निकालने के लिए, मान लो क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट एक्स, तो एक क्रोमियम एटम पे चार्ज एक्स, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है जनरली, तो एक पे माइनस टू तो पांच पे हो जाएगा माइनस दस, total charge should be zero क्योंकि पूरे पे कोई चार्ज नहीं है, तो एक्स आ गया प्लस टेन। बच्चा बोलता है सर क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टेन होएगी। नहीं मेरे बेटा ये गलत है। क्यों? सुनो अब ध्यान से, कोई भी एटम बॉन्ड बनाते समय क्यों आपके ऊपर अपने ऊपर चार्ज लेके आ रहा है, क्यों लेके आ रहा है चार्ज, क्यों आ रहा है? लॉस और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से। और इलेक्ट्रॉन लॉस और गेन क्यों कर रहा है? ऑक्टेट पूरा करने के लिए।
जब हमें आउटर मोस्ट शेल में आठ ही इलेक्ट्रॉन पूरे करने हैं तो मैं आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन क्यों दूंगा या आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन मैं क्यों लूंगा बेटा? सोच के देखो, एटम बेटा चार्ज एक आता है एटम पे ड्यू टू लॉस और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, और लॉस और गेन क्यों कर रहा है इलेक्ट्रॉन का? ऑक्टेट पूरा करने के लिए। जब ऑक्टेट ही पूरा करना है, आउटर मोस्ट में आठ ही इलेक्ट्रॉन करने हैं, तो आठ से ज्यादा मैं क्यों छोड़ूंगा और आठ से ज्यादा क्यों लूंगा? तो किसी भी एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट कभी आठ से ज्यादा नहीं हो सकती, और आठ भी सिर्फ ऑस्मियम की होती है, किसी और की तो आठ भी नहीं देखी गई मेरे बेटा। तो हाँ, तो आज के बाद अपनी आत्मा में समा लेना, oxidation state can not be, can not be eight, okay, eight भी सिर्फ ऑस्मियम की होती है, कैन नॉट बी एट और मोर देन। ठीक है सर, बिल्कुल लॉजिक भी समझ में आ गया। और ये सिर्फ ऑस्मियम की होती है प्लस एट, किसी और की तो प्लस एट भी पॉसिबल नहीं होती, सिर्फ ऑस्मियम की पॉसिबल होती है प्लस एट। ठीक है सर, तो सर अब क्या क्या करें सर, इसमें तो प्लस टेन आ गई, क्या झोल है? तो बेटा घबरा मत मेरे बच्चे, अब किताबी तरीका दे रखा है कि इनका स्ट्रक्चर देके बताता है कि भाई बटरफ्लाई टाइप स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। तो देखो ऐसे एक्सप्लेन किया जाता है कि बटरफ्लाई टाइप स्ट्रक्चर है। अब आपके मन में क्वेश्चन आया, सर ऐसे तो करोड़ों कंपाउंड है, किस किस का स्ट्रक्चर याद रखेंगे? नहीं रखना, मैं तेरे को तरीका बता देता हूं, एक ट्रिक बता देता हूं मेरे बेटा। अभी देखो किताबों में कैसे एक्सप्लेन होता है। ये ओ सिंगल बॉन्ड ओ है, याद करो मैंने बताया था, जहां भी ओ सिंगल बॉन्ड ओ आ जाए वो पेरोक्साइड है जी, माइनस वन वाला। हाँ सर, तो ऑक्सी ओ सिंगल बॉन्ड ओ तो माइनस वन पेरोक्साइड है, ये माइनस वन है ना, O single bond O minus one minus, ये नॉर्मल ऑक्सीजन तो माइनस टू, टोटल नेगेटिव हो गया मेरे बेटा माइनस सिक्स, पूरा न्यूट्रल है तो क्रोमियम पे रहा होगा प्लस सिक्स। ये तो हो गया बेटा किताबी तरीका। हाँ सर, बट आपको, आप कहोगे सर हमें कैसे स्ट्रक्चर याद रखें, तो आपको याद नहीं रखना है, आप हमेशा ऑक्सीजन को माइनस टू लेके ही करो, तो आप देखोगे इम्पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी। आपने ऑक्सीजन को माइनस टू लेके किया, आपको पता है प्लस टेन आ गई, आपको पता है आठ या आठ से ज्यादा हो ही नहीं सकती किसी की ऑक्सीडेशन स्टेट, तो इसका मतलब पंगा है यहाँ, समझ जाओ इम्पॉसिबल आ रही है तो इसमें पेरोक्साइड है। और पेरोक्साइड कोई भी एलिमेंट, कोई भी मेटल पेरोक्साइड बनाता है अपनी मैक्सिमम पॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो क्रोमियम की मैक्सिमम कितनी हो सकती है, उसके लिए मेरे बेटा आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लो क्रोमियम की। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है चौबीस, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो दो आठ आठ छह, दिस इज हो गए ना चौबीस पूरे। हाँ सर, तो बेटा क्रोमियम के आउटर मोस्ट में छह होते हैं, तो ये मैक्सिमम छह छोड़ सकता है, तो क्रोमियम की मैक्सिमम प्लस सिक्स पॉसिबल है मेरे बेटा।
स्ट्रक्चर की जरूरत ही नहीं है। क्रोमियम, आपने ऑक्सीजन को माइनस टू लेके ही करो, आपकी इंपॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई। जैसे ही इंपॉसिबल आ गई, क्योंकि आपको ये स्टेटमेंट पता है, जैसे ही इंपॉसिबल आ गई आप समझ गए कि इसमें पेरोक्साइड है। अगर पेरोक्साइड है तो मेटल अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में ही पेरोक्साइड बनाता है मेरे बेटा। तो बेटा क्रोमियम की मैक्सिमम देख लो, उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के आ गया समझ में, स्ट्रक्चर की जरूरत ही नहीं। अब ऐसे ही यहां आ जाओ, जल्दी से यहां आओ, इसमें बताओ मेरे बेटा, मैं कह रहा हूं सल्फर की निकालो, बिल्कुल अपने तरीके से करो, सिंपल। सल्फर की मान लो एक्स, एक एटम पे चार्ज एक्स, एक हाइड्रोजन पे प्लस वन होता है तो दो पे प्लस टू, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है तो पांच पे माइनस दस, टोटल चार्ज जीरो, क्योंकि पूरे पे कोई चार्ज नहीं दिया है। ये हो गया माइनस एट हो गया इधर, उधर जाके प्लस एट। हम देखते ही समझ गए आठ या आठ से ज्यादा तो किसी की पॉसिबल नहीं होती, आठ सिर्फ ऑस्मियम की होती और किसी की आठ भी पॉसिबल नहीं, तो इंपॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई, तो समझ गए इसमें पेरोक्साइड है। अब पेरोक्साइड है तो सल्फर अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में बना रहा होगा, तो सल्फर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लो। सल्फर का एटॉमिक नंबर 16, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 286, मेरे बेटा ये मैक्सिमम 6 ही दे सकता है, तो सल्फर की मैक्सिमम प्लस सिक्स पॉसिबल है, तो समझ जा यहाँ पे सल्फर प्लस सिक्स में रहा होगा, क्योंकि जैसे ही तुम ऑक्सीजन को माइनस टू लेके ही चलो आपकी इंपॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएंगी। अगर इंपॉसिबल ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई तो समझ जाना मेरे बेटा पेरोक्साइड है इसमें। पेरोक्साइड है तो स्ट्रक्चर पे जाने की जरूरत नहीं है। कोई भी एलिमेंट पेरोक्साइड अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में बनाता है जनरली, तो आप उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दो और देख लो मैक्सिमम कितनी पॉसिबल है। सल्फर की 6 ही मैक्सिमम पॉसिबल है, तो यहाँ सल्फर प्लस सिक्स में होगा। क्लियर हो गया मेरे बेटा? तो पेरोक्साइड में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। बहुत बढ़िया। अब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं। बच्चों को इसमें दिक्कत नहीं आती, बच्चों को दिक्कत बेटा इसमें आती है। हाँ, मान लो मैंने आपको ये दे दिया और मैं अब इसमें कह रहा हूं कि बताओ मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। मैं कह रहा हूं मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ इसमें, तो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। चलो इसको मैं ऐसे कर लेता हूं, M N two S O four whole thrice, ठीक है, M N two S O four. अब इसमें बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि सर मैंगनीज की कैसे निकालें, क्योंकि ऑक्सीजन की तो ठीक है माइनस टू ले लेंगे, सल्फर की नहीं पता, मैंगनीज की नहीं पता, सर यहां तो दो की नहीं पता, तो घबराना नहीं है मेरे बेटा। कभी कुछ एनायंस ऐसे होते हैं जो नोन है, तो उसमें पूरे एनायन का चार्ज हम कंसीडर कर लेते हैं। घबराना मत, मैं बता देता हूं। जीवन भर याद रखना जो इंपॉर्टेंट एनायन आपको याद रखने हैं बेटा। सल्फेट पर एक पर माइनस टू चार्ज होता है, जीवन भर याद रखना, एक सल्फेट पर, ठीक है सर।
नाइट्रेट आयन पे माइनस वन होता है। तो कुछ एनायन ऐसे होंगे, है ना, उनको ओवरऑल हमें काउंट कर लेना है। OH पे भी सबको पता है माइनस वन चार्ज होता है, बिल्कुल सर। फॉस्फेट पे मेरे बेटा थ्री माइनस चार्ज है। ऑक्सलेट, ऑक्सलेट पर मेरे बेटा टू माइनस चार्ज है। कुछ नॉन एनायंस होते हैं जिन पे आपको मेरे बेटा चार्ज याद रखना है, ठीक है सर। कार्बोनेट पर माइनस टू चार्ज होता है, बिल्कुल सर, हाँ ये वाले, है ना। हेलाइड्स पर तो आपको पता है क्लोराइड उलोराइड वो तो सिंपल ही है, अभी हेलोजन पे हम आएंगे, ठीक है। तो ठीक है सर, ये आ गया सर अच्छे से समझ में। अब इसका यूज क्या है सर, ये चार्जेस याद रहेंगे सर। हो गया, मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, मतलब ऑक्सीडेशन नंबर होता है एक एटम पे चार्ज। मान लो मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर एक्स, तो एक एटम पे चार्ज एक्स, यहाँ दो एटम है तो दो पर चार्ज दो एक्स। अब यहाँ पे मेरे बेटा आपको पता है सल्फेट है, एक सल्फेट SO4 सल्फेट है, एक सल्फेट पे होता है माइनस टू, तो यहाँ तीन सल्फेट है मेरे बेटा, देख तीन सल्फेट है तो तीन सल, एक सल्फेट पे माइनस टू, तो तीन सल्फेट पे माइनस सिक्स हो जाएगा। हाँ सर, और टोटल चार्ज ओवरऑल देखो जीरो है, तो टू एक्स हो गया मेरे बेटा प्लस सिक्स और एक्स हो गया प्लस थ्री। वाह सर वाह, बिल्कुल सर। अब सल-, सल्फर की आपको नहीं पता थी तो कोई दिक्कत नहीं, पूरे एनायन का चार्ज ले लिया। एक सल्फेट पे माइनस टू तो तीन सल्फेट पे माइनस सिक्स हो गया। बहुत बढ़िया। चलो अब अगला मैं पूछ रहा हूं, मेरा बच्चा बताएगा, मैंने नहीं बताना, ठीक है, करोगे? चलो अब मैं आपसे पूछ लेता हूं, आपको मुझे बताना है A L, A L aluminium nitrate. चलो अब इसमें मैं कह रहा हूं एल्यूमिनियम की निकालो, कम ऑन एल्यूमिनियम की निकालो। बड़ा आसान है बेटा, एक्स मान लिया एक ही एटम है, क्योंकि oxidation number is charge on one atom, तो एक एल्यूमिनियम पे एक्स, एक नाइट्रेट पे माइनस वन होता है, तीन नाइट्रेट पे हो गया माइनस थ्री, टोटल चार्ज पूरे पे कोई चार्ज नहीं तो जीरो, तो एक्स हो गया मेरे बेटा प्लस, एल्यूमिनियम की प्लस थ्री होएगी इसमें। वाह सर वाह। चलो और पूछता हूं, मुझे ईमानदारी से बताएंगे मेरे बेटा, ठीक है ना। हाँ, ferric oxalate, come on, ferric oxalate, ठीक है, ये दे दिया मैंने, और कह रहा हूं आयरन की बताए इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट। ऑक्सीडेशन स्टेट होता है एक एटम पे चार्ज, मान लो एक्स, मान लो एक्स, तो एक आयरन पे एक्स, तो दो आयरन पे हो गया दो एक्स, हाँ, क्योंकि oxidation state is charge on one atom. तो बेटा ये ऑक्सलेट आयन है, एक पर होता है माइनस टू, तो तीन है, तीन है पूरा, हाँ तीन पे हो गया माइनस छह, total charge should be zero, पूरे पे कोई चार्ज नहीं है। टू एक्स हो गया मेरे बेटा प्लस सिक्स और एक्स हो गया मेरे बेटा जी प्लस थ्री, तो आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट मेरे बेटा जी प्लस थ्री होएगी। और झूठ ना बोलो मेरे शेरों, तो कभी ऐसे एनायन आए तो उस पूरे के चार्ज को अपन काउंट कर लेते हैं, ठीक है सर। ये भी आ गया।
अब मेरे बेटा इसमें थोड़ा सा एक झोल है, मैं वो आपको बता देता हूं। हाँ, छठा पॉइंट हमारा इसमें था हैलोजन्स को लेकर। अब जनरली मेरे बेटा ध्यान रखना, generally halogens show, generally halogens show oxidation state of minus one. क्यों? क्योंकि हैलोजन में आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर हैलोजन किसी एटम से चिपका है और हैलोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपनी तरफ। हैलोजन के आउटर मोस्ट में सात होते हैं तो कितना ले पाएगा मैक्सिमम? एक। तो इसलिए हैलोजन्स पर जनरली माइनस वन होती है, except when attach to more electronegative element, except when attach to, अगर कोई ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से हैलोजन चिपका है तो वो एलिमेंट खींच लेगा हैलोजन से इलेक्ट्रॉन, फिर हैलोजन्स की प्लस में भी आ जाती है मेरे बेटा, when attach to more electronegative element. अब इसका भी मैं पूरा बता देता हूं, अब बहुत बहुत ध्यान से देखना। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ खींचने की क्षमता, ठीक है भाई साहब। दुनिया का मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ध्यान रखना फ्लोरीन होता है। दुनिया में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता फ्लोरीन की है, शेयर्ड पेयर। फिर oxygen, then nitrogen, chlorine. Okay sir, तो ये दुनिया के चार सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। फ्लोरीन कौन कौन होते हैं? सबको हेलोजन आपको पता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। बिल्कुल सर, <coughs> ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सीक्वेंस है। हैलोजन्स तो वो है, ठीक है ना। हाँ, अब सुनते जाए मेरे बेटा, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप लोग मुझे बताते चलना, ठीक है। हाँ, अब मैंने आपसे पूछा कि आप मुझे इसमें मैंगनीज की बताओ ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, जल्दी से बोलो। अरे मेटल्स तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, तो हेलोजन तो ऑब्वियस है ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिव तो खींचेंगे तो माइनस वन होता है, है ना। हाँ, तो मैंगनीज पे मान लो एक्स, तो एक एटम पे चार्ज एक्स, क्लोरीन पे माइनस वन, हेलोजन पे माइनस वन, तो तीन पे हो गया माइनस थ्री, एक पे माइनस वन, क्योंकि oxidation state is charge on one atom, total charge zero, तो एक्स मेरे बेटा प्लस थ्री आ जाएगा आपका। बिल्कुल सर, बिल्कुल, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है सर, बट प्रॉब्लम बच्चे को होती है कहां, मैं बता देता हूं मेरे बेटा। आपका मान लो मैंने आपका ले लिया C L O three, अब मेरे बेटा मैं कह रहा हूं क्लोरीन की निकालो। क्लोरीन ऑक्सीजन से अटैच है, बट ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है क्लोरीन से, तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींचेगा, क्लोरीन से दूर चले जाएंगे इलेक्ट्रॉन, तो क्लोरीन पे प्लस आ जाएगा। क्लोरीन की मान लो एक्स, ठीक है, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, तीन पे हो गया माइनस छह, टोटल चार्ज जीरो, यहाँ पे क्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स हो जाएगी मेरे बेटा। बहुत बढ़िया। तो यस, हैलोजन्स प्लस भी शो कर सकते हैं अगर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से जुड़े हैं। ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है किसी भी हैलोजन से एक्सेप्ट फ्लोरीन। हाँ, फ्लोरीन हमेशा दुनिया में माइनस वन ही शो करेगा क्योंकि मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है।
ऑक्सीजन हमेशा माइनस शो करता है, जनरली माइनस टू, बट फ्लोरीन के साथ मेरे बेटा, फ्लोरीन के साथ ऑक्सीजन प्लस शो कर देगा। कैसे सर, कैसे? देखो ना, फ्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो ऑक्सीजन की मान लो एक्स, एक ही एटम है, फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव तो फ्लोरीन खींचेगा, तो बेटा फ्लोरीन खींचेगा तो हेलोजन कितना ले सकता है, एक ही इलेक्ट्रॉन, तो एक पे माइनस वन, तो दो पर माइनस टू, टोटल चार जीरो, लो जी लो। ऑक्सीजन की सिर्फ फ्लोरीन के साथ ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आती है मेरे बेटा, बाकी हमेशा ऑक्सीजन माइनस में शो करेगा, सिर्फ फ्लोरीन के साथ मेरे बेटा प्लस टू आ जाएगी। चलो इसमें बताओ, इसमें बताएंगे सब लोग, ओ टू एफ टू भी होता है, इसमें बताओ ऑक्सीजन की कितनी है, क्योंकि फ्लोरीन से अटैच है, फ्लोरीन तो हमेशा माइनस वन ही शो करेगा बेटा, है ना, क्योंकि दुनिया का मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा। हेलोजन में आउटर मोस्ट में सात होते हैं, अगर इलेक्ट्रॉन लेगा तो मैक्सिमम कितना ले सकता है, एक ही ले सकता है, तो माइनस। चलो यहां शुरू हो जाओ, ऑक्सीजन की मान लो एक्स, तो एक एटम पे एक्स, तो दो एटम पे दो एक्स, एक फ्लोरीन पे माइनस वन होता है तो दो फ्लोरीन पे minus two, total charge should be zero, two x हो गया मेरे बेटा प्लस टू, तो यहाँ पे एक्स प्लस वन, ऑक्सीजन की प्लस वन आ जाएगी। आ गया समझ में? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर, ये चीज क्लियर हो गई। अब मेरे बेटा एक चीज आती है, अब वो भी मैं बता देता हूं, ऑक्सीडेशन नंबर और ऑक्सीडेशन स्टेट अभी तक हम सेम मान रहे थे, बट मामूली सा डिफरेंस होता है मेरे बेटा। क्या डिफरेंस है अब उसको बहुत ध्यान से देखना। मान लो बेटा ये आपका कंपाउंड है Na2S4O6, मैं कह रहा हूं इसमें सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो। कम ऑन, आ जाओ, शुरू हो जाओ। सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। मान लो X, तो एक एटम पे चार्ज X, क्योंकि oxidation state is charge on one atom, तो एक एटम पे चार्ज X, चार एटम पे चार एक्स, एक सोडियम पे प्लस वन तो दो सोडियम पे प्लस टू, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, छह पे माइनस बारह, total charge should be zero. अरे ये अल्कली मेटल था तो एक एटम पे प्लस वन, हाँ दो एटम है तो प्लस टू, बिल्कुल सर। तो ये हो गया बेटा minus twelve plus two minus ten, four x हो गया बेटा प्लस टेन, और एक्स हो जाएगा बेटा टेन बाय फोर, ये ढाई आ जाएगा, है प्लस ढाई। सर ये क्या मतलब है प्लस ढाई? तो मेरे बेटा हमेशा ध्यान रखना, कभी भी ऐसे अगर फ्रैक्शन में आ रहे हैं तो समझ जाना, कभी भी अगर ऑक्सीडेशन नंबर फ्रैक्शन में आ जाए तो समझ जाना कि आपके जो वो एलिमेंट है सल्फर है तो उसके चार एटम है ना, सारे के सारे सेम ऑक्सीडेशन नंबर में नहीं है। तो मेरे बेटा इसमें देखा गया है दो सल्फर प्लस फाइव में रहते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट में, और चार सल्फर है ना, और दो सल्फर जीरो में रहते हैं।
तो मेरे बेटा टोटल चार्ज हो गया प्लस टेन, टोटल चार्ज हो गया प्लस टेन सल्फर पे। कितने सल्फर एटम है? चार, चार सल्फर है बट चार्ज हुआ प्लस टेन। हाँ सर, चार सल्फर एटम पे चार्ज हुआ प्लस टेन, तो एक सल्फर पे एवरेज कितना आ गया? प्लस टेन। तो बेटा ये एवरेज होता है, एवरेज चार्ज, इसको बोलते हैं oxidation state. Okay, oxidation number whole number में ही होएगा मेरे बेटा हमेशा, है ना। हाँ, इंटीजर होगा वो, फ्रैक्शन में नहीं आ सकता। तो किसी भी कंपाउंड में अगर कभी आपको फ्रैक्शन में दिखे तो समझ जाना, समझ जाना मेरे बेटा कि आपका उसमें सेम एलिमेंट एक से ज्यादा प्रकार की, एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट्स में है। ठीक है सर, क्लियर हो गया। अब जैसे एक और बताओ, अब आप लोग बताओगे, मैंने नहीं बताना। सी थ्री ओ टू होता है बेटा, इसमें बताओ, इसमें बता दो मेरे बेटा, इसमें मेरे बेटा करो, कार्बन की निकालनी है। मान लो कार्बन की X oxidation state, oxidation state is charge on one atom, तो क्या करो, क्या करो, एक्स मान लिया तो एक एटम पे एक्स, तीन पे तीन एक्स, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है तो दो पे माइनस चार, टोटल चार्ज जीरो, थ्री एक्स आ गया मेरे बेटा, ये प्लस फोर हो गया, एक्स आ गया plus four by three, fraction में आ गया, इसका मतलब तीनों कार्बन सेम ऑक्सीडेशन स्टेट में नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तीनों कार्बन सेम ऑक्सीडेशन स्टेट में नहीं है। इसमें बेटा, इसमें एक कार्बन होता है जीरो में, ओके, और दो कार्बन होते हैं प्लस टू में, ओके। तो सर तीन कार्बन पे कुल मिला के प्लस फोर, तो एक पर हो गया प्लस फोर बाय थ्री। वाह सर वाह, ये सर आत्मा में समा गया, इनमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मेरे बेटा जी, अब एक और एग्जाम्पल मैं कराता हूं। देखो बेटा, मैं एक एक चीज कवर करने का प्रयास कर रहा हूं आपको शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में, किसी में भी नहीं फंसो, मैं सारे एग्जाम्पल कवर कर रहा हूं। बच्चे को बेटा दिक्कत होती है एफ ई थ्री ओ फोर, कुछ कंपाउंड ऐसे होते हैं तो यहां भी निकालो तो वही हुआ, ठीक है ना। हाँ, आयरन की मान लो एक्स, तो एक एटम पे चार्ज एक्स, थ्री पे थ्री एक्स, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू, चार पे माइनस आठ, total charge zero, three X हो गया बेटा प्लस एट, तो एक्स आ गया प्लस फ्रैक्शन, ओहो तो समझ में आ गया। इसमें भी मेरे बेटा अब समझ लेना, हाँ एक आयरन प्लस टू में होता है, बिल्कुल, दो आयरन प्लस थ्री में होते हैं मेरे बेटा, ओके। तो बेटा हमेशा ध्यान रखना इसमें, क्लियर हो गया अच्छे से, बहुत बढ़िया। तो मेरे बेटा आज के बाद दुनिया के किसी भी कंपाउंड में किसी भी एटम की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल दोगे, oxidation state is a concept for atom. आ गया ना मेरे बेटा जी को समझ में, ठीक है ना। सिंगल एटम पे चार्ज होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन नंबर कभी किसी कंपाउंड का नहीं होता।
किसी एटम का होता है। एक सिंगल एटम पे कितना चार्ज है उसको बोलते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट। और मैंने जो भी एग्जांपल आपके आ सकते थे वो आपको करा दिए। ठीक है सर, ऑक्सीडेशन नंबर अच्छे से आ गया समझ में। redox reaction क्या है सर? तो चलो आओ अब हम रिडॉक्स सीखते हैं, उसकी बैलेंसिंग सीखेंगे, शॉर्टकट से करना सिखाता हूं, मजा आ जाएगा। आज तक जिन चीजों में फंसते आए थे अब आज के बाद कभी नहीं फंसने वाले मेरे बेटा। ठीक है सर, कराओ सर। अब सर redox reaction क्या होता है, अब मैं वो अपने बच्चों को करा देता हूं। सब लोग अब बहुत बहुत ध्यान से देखना। नाम से ही पता लग रहा है बेटा, रिडॉक्स मतलब दो चीजों से मिलके बना है, रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन। अब बच्चे के मन में आता है सर रिडक्शन क्या है, ठीक है, तो चलो बताता हूं मेरे बेटा जी, जीवन भर याद रखना, रिडक्शन होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर कोई एटम इलेक्ट्रॉन ले लेता है तो हम कहते हैं उसका रिडक्शन हो गया। रिडक्शन माने गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ऑक्सीडेशन बोलते हैं लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन को। ओके सर, कोई भी एटम अगर इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है तो हम कहते हैं इस एटम का ऑक्सीडेशन हो गया। और ये पता कैसे करते हैं किसका रिडक्शन हुआ है किसका ऑक्सीडेशन? उसके ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज से। किसी एटम, अगर सोचो ना मेरे पे अभी कोई चार्ज है, मैंने अगर इलेक्ट्रॉन ले लिया तो मेरा चार्ज चेंज हो जाएगा ना, क्योंकि मैंने नेगेटिव और ले लिया है। मैंने इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया तो उससे भी मेरा चार्ज चेंज हो जाएगा, और मेरे सिंगल एटम पे चार्ज ही तो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है बेटा जी। बहुत बढ़िया। तो चलो अब सब लोग बहुत ध्यान से देखना। मान लो कोई एटम है, एम मान लिया मैंने, उस पर है अभी चार्ज मेरे बेटा, मतलब अभी जीरो चार्ज है, मान लो न्यूट्रल है, ठीक है सर, कोई चार्ज नहीं है। इसने मान लो मेरे बेटा एक इलेक्ट्रॉन लिया, तो भैया अभी जीरो चार्ज था, एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, मतलब न्यूट्रल है अभी, एक इलेक्ट्रॉन लिया तो एक नेगेटिव ज्यादा हो गया, तो इस पे माइनस वन आ गया। तो ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा, oxidation state is charge on one atom, oxidation state zero से माइनस वन, मतलब ये इलेक्ट्रॉन ले चुका है। वाह सर वाह। अब बताओ m प्लस थ्री है और यहां पे हो गया मेरे बेटा प्लस वन, बताओ क्या रिडक्शन हुआ है? हाँ, प्लस थ्री चार से प्लस वन, दो प्लस कम हो गया। कैसे कम हुआ होगा? इसने दो नेगेटिव लिया होगा, दो नेगेटिव दो पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज कर देगा तो एक पॉजिटिव बच जाएगा। हाँ सर इलेक्ट्रॉन लिया है इसने, यस सर इसका रिडक्शन हो रहा है। फिर अगला आ जाओ, प्लस वन से माइनस थ्री, प्लस वन चार्ज था, माइनस थ्री हो गया, तो कितना इलेक्ट्रॉन लिया होगा बेटा? चार इलेक्ट्रॉन गेन किया होगा, चार नेगेटिव, एक पॉजिटिव है, एक नेगेटिव लिया तो न्यूट्रल, हाँ सर तीन और लेगा तो फिर तीन माइनस हो जाएगा ना, न्यूट्रल पे तीन इलेक्ट्रॉन लेंगे तीन माइनस, हाँ सर प्लस वन से माइनस थ्री, तो इसने इलेक्ट्रॉन लिया ही होगा, चार इलेक्ट्रॉन लिया होगा, रिडक्शन, बहुत बढ़िया। तो ऐसे ही मेरे बेटा अपन लोग पहचान सकते हैं। मान लो ये है माइनस थ्री चार्ज, ये हो गया मान लो माइनस सिक्स, तीन नेगेटिव था ऑलरेडी, माइनस सिक्स हो गया तो तीन नेगेटिव और बढ़ गया, तो इसने तीन नेगेटिव और लिया होगा तभी माइनस थ्री से इसका भी रिडक्शन हुआ है। वाह सर वाह, पहचान लेंगे सर रिडक्शन, ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज देख के किसी भी एटम में पहचान लेंगे उसका रिडक्शन हुआ है या ऑक्सीडेशन हुआ है। चलो अब ऑक्सीडेशन बताओ, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन को बोलते हैं। मान लो कोई एटम है अभी न्यूट्रल है, उसने मेरे बेटा मान लो तीन इलेक्ट्रॉन छोड़ दिए, बताओ क्या चार्ज आ जाएगा? प्लस थ्री आ जाएगा, क्योंकि यहां पे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन बराबर है, नेगेटिव पॉजिटिव, तभी न्यूट्रल है। तीन नेगेटिव छोड़ दिया तो तीन पॉजिटिव आ जाएगा, तो जीरो से प्लस थ्री, तो यस सर ऑक्सीडेशन हुआ है। मान लो माइनस वन से इसने अब छोड़े, मान लो मैं कहता हूं इसने पांच इलेक्ट्रॉन छोड़ दिए, बताओ कितना चार्ज आएगा? माइनस वन है अभी, एक इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो न्यूट्रल, चार और छोड़ेगा न्यूट्रल होने के बाद तो प्लस फोर आ गया। वाह सर वाह, आत्मा तृप्त हो गई सर। यहां पे पांच इलेक्ट्रॉन छोड़ने पर, क्योंकि माइनस वन था, एक इलेक्ट्रॉन छोड़ा तो न्यूट्रल हो गया, चार और छोड़ेगा तो प्लस फोर आ जाएगा, तो टोटल पांच छूट गए ना। हाँ सर बहुत बढ़िया। अब एम मान लो माइनस, इसको ऐसे ले लेते हैं, प्लस वन से प्लस वन से जा रहा है प्लस सेवन में, बताओ कितने इलेक्ट्रॉन छोड़े? पॉजिटिव था, छह पॉजिटिव बढ़ गया, तो इसने छह नेगेटिव छोड़ा होगा। बहुत बढ़िया, ठीक है सर, रिडक्शन ऑक्सीडेशन देख के पहचान लेंगे। अब सुनो मेरे बेटा बहुत ध्यान से, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन कभी अकेला नहीं हो सकता। कैसे सर, कैसे, मतलब समझ में नहीं आया। भाई मान लो रिडक्शन क्या है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीडेशन है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर मान लो मेरा रिडक्शन हो रहा है, मान लो मेरा रिडक्शन हो रहा है, तो मैं इलेक्ट्रॉन ले रहा हूं ना, मैं जो इलेक्ट्रॉन लूंगा वो कहीं से आएंगे ना, तो उनको कोई छोड़ा होगा, तो मैं तभी इलेक्ट्रॉन ले पाऊंगा मेरे बेटा जब उन इलेक्ट्रॉन को किसी ने छोड़ा होगा। तो मेरा रिडक्शन तभी हो पाएगा जब किसी ने वो इलेक्ट्रॉन अपने अंदर से निकाले होंगे, मतलब उसका ऑक्सीडेशन हुआ होगा। तो कभी रिडक्शन ऑक्सीडेशन मेरे बेटा अकेला नहीं हो सकता। अगर रिडक्शन हो रहा है तो वहीं किसी का ऑक्सीडेशन हो रहा होगा, अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो वहीं किसी का रिडक्शन भी हो रहा होगा। कभी अकेले नहीं हो सकते मेरे बेटा कि केवल रिडक्शन हो गया, नहीं, नॉट पॉसिबल। भाई अगर मैं इलेक्ट्रॉन ले रहा हूं तो वो इलेक्ट्रॉन किसी और ने छोड़े होने चाहिए ना। हाँ, तो रिडक्शन और oxidation can not occur in isolation. ठीक है सर, रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन अकेले अकेले नहीं हो सकते। अगर किसी का रिडक्शन हो रहा है तो वहीं किसी का ऑक्सीडेशन भी होना चाहिए, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तभी तो दूसरा ले पाएगा। बिल्कुल, रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन अकेले अकेले नहीं हो सकते, can not occur in isolation. बहुत बढ़िया मेरे बेटा।
तो चलो मेरे बच्चों को यहां तक समझ में आ गया। अब सर redox reaction क्या है वो बताओ ना, रिडक्शन ऑक्सीडेशन तो आ गया समझ में। <laughs> तो चलो अब बेटा जी नाम से पता लग रहा है redox reaction दो शब्दों से मिलके बना है, रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन। तो redox reaction वो रिएक्शन है बच्चे, redox reaction वो रिएक्शन है जिनमें रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों एक साथ हो रहे हैं, साइमल्टेनियसली हो रहे हैं। तो सर हम कैसे पहचानेंगे? पहचानना सिखाता हूं, क्योंकि ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है neet में कि चार आपको रिएक्शन दे देगा और पहचाने बोलेगा कौन सा redox reaction है। तो वो पहले पहचानना सीखते हैं, फिर उसके बारे में सब कुछ जानेंगे। तो बेटा redox reactions are those reactions in which both reduction and oxidation occur simultaneously. अकेले तो वैसे भी नहीं हो सकते। हाँ, those reaction in which both reduction and oxidation occur simultaneously. Simultaneously का मतलब होता है एक साथ। ठीक है सर। सर बट हम पहचाने कैसे कौन सा रिएक्शन रिडॉक्स है कौन सा नहीं है? तो चलो मैं करा देता हूं, सब लोग अब बहुत बहुत ध्यान से देखेंगे मेरे बेटा। मान लो मैंने एक रिएक्शन ले लिया FeO plus V2O5, ठीक है, ये मैंने एक रिएक्शन ले लिया, Fe दे रहा है Fe2O3 plus VO। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं क्या ये redox reaction है? अब आप कहोगे सर हमें कैसे पता लगे? तो बिल्कुल नहीं घबराना बेटा, मैं बता देता हूं। सुनो, अब जिन जिन की ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं पता वो निकाल लो। इसमें ऑक्सीजन तो पता है माइनस टू, तो आयरन पे आ गया होगा प्लस टू। अरे पूरा तो न्यूट्रल था ना, हाँ, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू तो एक आयरन पे प्लस टू, करके देख लेना आयरन प्लस टू आ गया। यहाँ वेनेडियम की नहीं पता, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू तो पांच पे माइनस दस, तो दो वेनेडियम पे प्लस दस, तो एक पे होना चाहिए प्लस फाइव। ऑक्सीडेशन स्टेट है ये, चार्ज ऑन वन एटम, करके देख लेना वेनेडियम का प्लस फाइव आएगा। हाँ सर। एक आयरन, बेटा आयरन की नहीं पता, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, तीन पे माइनस सिक्स, तो दो आयरन पे होना चाहिए प्लस सिक्स क्योंकि पूरा न्यूट्रल है, तो दो पे होना चाहिए प्लस सिक्स, तो एक पर प्लस थ्री, तो आयरन की प्लस थ्री, यहां वेनेडियम की प्लस टू। बहुत बढ़िया, आ गया समझ में, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। अब मेरे बेटा जिन जिन की नहीं पता थी उन उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिख ली। अब ध्यान से देख, आयरन के ये ऑक्सीडेशन स्टेट से मैं बार बार बोल रहा हूं, charge on one atom. Iron के एक एटम पे प्लस टू चार्ज था, आयरन के एक एटम पे plus three charge, plus two से प्लस थ्री, पॉजिटिव बढ़ा है, कैसे बढ़ा होगा? जब इसने नेगेटिव छोड़ा होगा तो इसने इलेक्ट्रॉन छोड़ा है, तो यहां पे आयरन का ऑक्सीडेशन हुआ है। हाँ सर। वेनेडियम पे प्लस फाइव है, ठीक है सर, यहाँ एक एटम पे प्लस फाइव, एक एटम पे प्लस टू। सर पॉजिटिव कम हुआ है तो मतलब इसने नेगेटिव लिया होगा, इलेक्ट्रॉन लिया है इसने वेनेडियम ने, इलेक्ट्रॉन का लेना रिडक्शन। हाँ सर, इस रिएक्शन में किसी एक का वेनेडियम का रिडक्शन हो रहा है, आयरन का ऑक्सीडेशन, और जिस रिएक्शन में रिडक्शन ऑक्सीडेशन दोनों हो रहे हैं उसी को बोलते हैं redox reaction. Yes sir, it is a redox reaction. बहुत बढ़िया। ठीक है सर, अब कैसे करें इसको, तो बिल्कुल ना घबराना मेरे बेटा। अब मैं आपको और बताता हूं, आप लोग मेरे को बताओ। मान लो मैंने एक रिएक्शन दे दिया H N O three plus H two S, अब आपको मुझे बताना है, मैं नहीं बताऊंगा, NO plus SO2, क्या ये redox reaction है? जल्दी से बोलो मेरे बेटा, क्या ये redox reaction है? सोच के बोलें। नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के देखो ना, प्लस फाइव आएगी। मैं बार बार बोल रहा हूं oxidation state is charge on one atom. ठीक है सर, सल्फर की माइनस टू, बिल्कुल सर, यहां नाइट्रोजन की प्लस टू, <coughs> यहां सल्फर की प्लस फोर, बिल्कुल सर। यहां देखो नाइट्रोजन प्लस फाइव से प्लस टू जा रहा है, पॉजिटिव कम हो रहा है, मतलब नेगेटिव लिया होगा, मतलब नाइट्रोजन का रिडक्शन हुआ है। हाँ, यहां सल्फर माइनस टू से प्लस फोर, ठीक है सर, सल्फर माइनस टू से प्लस फोर, माइनस से प्लस, मतलब नेगेटिव छोड़ा होगा, इलेक्ट्रॉन छोड़ा होगा, इलेक्ट्रॉन का छोड़ना ऑक्सीडेशन, सल्फर का ऑक्सीडेशन हुआ है। वाह सर वाह, this is also a redox reaction. और झूठ ना बोलो मेरे शेरो, बहुत बढ़िया। ठीक है सर, ये तो आ गया रिडॉक्स, पहचान लेंगे सर आज के बाद। बट सर बैलेंसिंग में बड़ा झोल है सर, बाकी एटम्स तो बड़े आसान होते थे, बाकी रिएक्शन बैलेंस करने, इधर रिएक्टेंट साइड में एटम, प्रोडक्ट साइड में एटम बराबर कर देते थे सर, बैलेंस हो जाता था। बट रिडॉक्स की बैलेंसिंग ने सर हमेशा रुलाया है अपन को, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लेना मेरे बेटा। और रिडॉक्स की बैलेंसिंग क्यों डराती है मैं बता दूं, बोलो ना, बता दूं? चलो मैं बताता हूं बेटा क्यों परेशान करती है मेरे बेटा। इसमें सिर्फ एटम ही बैलेंस नहीं करने होते, इसमें क्या होता है ना, कोई एक एलिमेंट इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है, जैसे यहाँ आयरन इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है, हाँ सर, और वही इलेक्ट्रॉन वेनेडियम को लेने होंगे। हाँ, एक एटम को इलेक्ट्रॉन छोड़ता है एक एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट वो इलेक्ट्रॉन लेता है। अरे ये जितना छोड़ेगा रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन, ये उतना ही तो गेन कर पाएगा। हाँ सर हाँ। तो मेरे बेटा इन redox reaction ये जितने छोड़ेगा ये उतने ही गेन कर पाएगा। तो number of electron lost should be equal to number of electron gain. इस वजह से प्रॉब्लम आती है बेटा इसमें, इसीलिए इसमें डायरेक्ट एटम बैलेंस नहीं करते, पहले इलेक्ट्रॉन बैलेंस करते हैं। इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने का मतलब एक ने जितने इलेक्ट्रॉन छोड़े हैं दूसरा उतने ही लेना चाहिए। इसीलिए मेरे बेटा ये बाकी रिएक्शन की बैलेंसिंग से डिफरेंट होता है, क्योंकि एटम बैलेंस करने से पहले यहां इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने होते हैं, और इलेक्ट्रॉन बैलेंसिंग का मतलब होता है एक कोई जितने इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है दूसरा उतने इलेक्ट्रॉन ही ले। तो इन redox reaction जीवन भर याद रखना बेटा।
In redox reaction number of electrons gained should be equal to, हाँ, number of electron gain should be equal to number of electrons lost. Sir ये कैसे करें सर? इसी में तो झोल है सर। सर एटम बैलेंस करना तो आता है, रिएक्टेंट साइड में जितने एटम उतने ही प्रोडक्ट साइड में। सर इसी को सर ये इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस करने नहीं आते। इसके लिए किताबों में आप देखोगे आपको लंबे लंबे एक एक पेज के मेथड दे रखे हैं, आयन इलेक्ट्रॉन मेथड है ना, ऑक्सीडेशन, पता नहीं क्या क्या दे रखा है। बट चलो मैं आज के बाद आपको बता देता हूं, आप रिएक्शन को देखोगे और देखते ही मेरे बेटा बैलेंस कर दोगे। कर दूं मैं शॉर्टकट से इसको बैलेंस करना? बिल्कुल मत घबराना। अब मैं रिडॉक्स रिएक्शंस को शॉर्टकट से आपको बैलेंस करके दिखाऊंगा मेरे बेटा, बस ध्यान से देखना कैसे करना है। और उस एक फंडे से बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्ट हिट करोगे आप रिडॉक्स के NEET में आने वाले। ठीक है सर, बताओ। चलो अब उससे पहले एक छोटा सा कंसेप्ट कराता हूं, सब लोग ध्यान से देखना। एन फैक्टर, क्योंकि सारी प्रॉब्लम जो है वो इलेक्ट्रॉन की बैलेंसिंग है बेटा। एटम बैलेंस करने तो आते हैं आपको, इतने रिएक्शन में बैलेंसिंग की हुई है, तो मैं इलेक्ट्रॉन शॉर्टकट से बैलेंस करने सिखा दूंगा आपको। अब वो सीखने से पहले हमें एक चीज सीखनी पड़ेगी, एन फैक्टर क्या होता है। सुनो अब, एन फैक्टर होता है मेरे बेटा, किसी भी रिएक्शन के दौरान एक मोल सब्सटेंस, एक मोल कंपाउंड कितने मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर रहा है। जैसे मेरा एक मोल अगर दो मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करेगा तो मेरा एन फैक्टर दो। आपका एक मोल अगर चार मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर रहा है तो आपका एन फैक्टर चार। समझ में आ गया? किसी भी सब्सटेंस का एक मोल कितने मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है उतना ही उसका एन फैक्टर होता है। ठीक है सर, बिल्कुल सर, ये आत्मा में समा गया। N factor of a substance is equal to, किसी भी कंपाउंड का है ना, is equal to number of moles of electron transferred by number of moles of electron transferred by one mole substance. Okay, किसी भी सबस्टांस का एक मोल, बेटा रिडॉक्स में तो इलेक्ट्रॉन ही ट्रांसफर हो रहे हैं, कोई एक कंपाउंड छोड़ता है कोई दूसरा कंपाउंड ले लेता है, तो इलेक्ट्रॉन ही ट्रांसफर, तो एक मोल सबस्टांस कितने मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर रहा है, ये एन फैक्टर होता है। और किसी भी रिडॉक्स में मेरे बेटा एन फैक्टर निकालने का मैं एक शॉर्टकट सिखा देता हूं। मैंने सबसे पहला अभी आपको एक एग्जांपल कराया था, ध्यान से देखना। FeO, यही था ना मेरे बेटा? हाँ सर। FeO plus V two O five, मैं ठीक है ना, हाँ, Fe2O3 plus VO। ठीक है सर, ये redox reaction है सर, बिल्कुल सही कह रहे हो सर। अब मैं कह रहा हूं इसको बैलेंस करना है, बट बैलेंस से पहले मेरे बेटा हमें अगर बैलेंस करना है तो सबसे पहले हमें इसमें इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने पड़ेंगे क्योंकि रिडॉक्स है। हाँ, कैसे पता लगा रिडॉक्स है? ऑक्सीडेशन नंबर निकाल ली, आयरन की यहाँ प्लस टू आई होगी, करके देख लेना, वेनेडियम की यहाँ प्लस फाइव आ जाएगी, करके देख लेना, आयरन की प्लस थ्री आई होगी, वेनेडियम की प्लस टू। ऑक्सीडेशन नंबर होते हैं चार्ज ऑन वन एटम। ठीक है सर, निकाल लिया सर। हाँ सर रिडॉक्स है, रिडॉक्स है सर। आयरन प्लस टू से प्लस थ्री तो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है ऑक्सीडेशन, वेनेडियम प्लस फाइव से प्लस टू तो इलेक्ट्रॉन ले रहा है रिडक्शन। ठीक है सर, रिडॉक्स है। तो बेटा इसको मैं कह रहा हूं बैलेंस करो। इसको देखते ही मेरे बेटा आपको लगेगा यार पहले ना रिडॉक्स में हमेशा जब भी बैलेंस करना है तो पहले इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने होते हैं, उसके बाद फिर एटम बैलेंस करते हैं। ठीक है, तो चलो इलेक्ट्रॉन कैसे बैलेंस करें, शॉर्टकट सिखाता हूं, ध्यान से देखना। पहले हर कंपाउंड का एन फैक्टर निकाल लो मेरे बेटा। हाँ, एन फैक्टर शॉर्टकट से निकालना सिखाता हूं। आज के बाद ध्यान रखना, दुनिया के किसी भी रिएक्शन में किसी भी कंपाउंड का अगर एन फैक्टर निकालना है तो बेटा उसका शॉर्टकट फॉर्मूला अपनी आत्मा में संभालो, A mod of X minus Y. आप घबरा गए sir, what is A, what is mod, what is X, what is Y, तो बिल्कुल टेंशन मत ले मेरे बेटा, ये अपनी बस आत्मा में संभालो। दुनिया में किसी का भी आपको शॉर्टकट से किसी भी रिएक्शन में अगर एन फैक्टर निकालना है तो मेरे बेटा ऐसे निकाल सकते हैं। ठीक है सर, अब मतलब बताओ sir, what is A, what is X, what is Y. आपको ये तो पता होगा ना मॉड के बाहर कुछ भी आता है तो पॉजिटिव हो जाता है, नहीं पता तो याद रखना, मॉड के बाहर कुछ भी आएगा तो पॉजिटिव हो जाता है उसका साइन। ठीक है ना, हाँ ठीक है सर। अब सुनते जाएं, अब इस कंपाउंड में मुझे एफईओ का एन फैक्टर निकालना है। देखो आ, आपको आ जाएगा निकालना N factor, N factor of FeO निकालना है। तो बेटा ए क्या है, ए यही फॉर्मूला लगाएंगे। ए क्या है, पूरे मॉलिक्यूल में जिस एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रही है, एफईओ में किसकी चेंज हो रही है, आयरन की, प्लस टू से प्लस थ्री जा रहा है। हाँ, तो एक मॉलिक्यूल में उसके कितने एटम है, याद रखो A for atom, A for atom. एक मॉलिक्यूल में आयरन की चेंज हो रही है, एक मॉलिक्यूल में एक एटम है, तो ए हो गया वन। तो ए समझ में आ गया, जिस एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रही है उसके एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है। तो यस, आयरन की चेंज हो रही थी सर, एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है, एक ही एटम है आयरन का। हाँ, एक्स है, उसकी अपनी साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है, दो है। वाई होता है इसी की आयरन की अपोजिट साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है? तीन। ओहो सर समझ में आ गया। ए है एक मॉलिक्यूल में उस एलिमेंट जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रही है उसके कितने एटम है, तो यहाँ पे हमने देखा आयरन की चेंज हो रही है प्लस एक मॉलिक्यूल में एक ही एटम है तो ए हो गया वन। एक्स है उसकी अपनी साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है, वाई है उसकी अपोजिट साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो लो बेटा ये हो गया माइनस वन, मॉड के बाहर आके सब पॉजिटिव हो जाता है तो प्लस वन, तो इसका एन फैक्टर वन है मेरे बेटा, एफ ई होगा। बहुत बढ़िया, इस रिएक्शन में इसका एन फैक्टर वन है, ठीक है सर, शॉर्टकट से निकाल डाला। P two O five का एन फैक्टर निकालो, कम ऑन जल्दी से ये शॉर्टकट लगाओ भाई। वी टू ओ फाइव में किसकी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रही है सर? वेनेडियम की। हाँ एक मॉली देखो ना प्लस फाइव से प्लस टू, हाँ इसकी एक मॉलिक्यूल में कितना एटम है वेनेडियम का? सर दो एटम है, तो ए हो गया दो, बिल्कुल इसके लिए क्योंकि वेनेडियम के दो एटम है एक मॉलिक्यूल में, तो ए हो गया दो। एक्स है अपनी साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट? पांच। वाई है इसी की अपोजिट साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट? टू। लो जी लो, ये हो गया five minus two three, three into two six, N factor छह है मेरे बेटा। हाँ सर इसका एन फैक्टर छह आ गया शॉर्टकट से। अब चलो F E two O three का निकालो, अब F E two O three का एन फैक्टर निकालो, बहुत बढ़िया। अब इसमें किसकी चेंज हो रही है? आयरन की, देखो ना प्लस थ्री से प्लस टू, हाँ सर आयरन की चेंज हो रही है। एक मॉलिक्यूल में कितना एटम है आयरन का? दो, तो ये हो गया दो। अपनी साइड में कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट है? थ्री। अपोजिट साइड में आयरन की कितनी है? टू। बहुत बढ़िया, एन फैक्टर ये हो गया one, two into one two, N factor इसका टू आ रहा है मेरे बेटा। ऐसे ही ऐसे ही वीओ का निकालो N factor, come on, VO का एन फैक्टर निकालो, किसकी चेंज हो रही है इसमें? वेनेडियम की, हाँ प्लस टू से प्लस फाइव। एक मॉलिक्यूल में कितना एटम है वेनेडियम का? एक। अपनी साइड में कितनी है? दो। अपोजिट साइड में वेनेडियम की ऑक्सीडेशन स्टेट पांच, ये हो गया माइनस थ्री, मॉड के बाहर आके प्लस थ्री, तो लो जी N factor of vanadium oxide three हो गया मेरे बेटा। वाह मास्टर जी, ग्रेट सर। बेटा अभी ये मैं सिखा रहा हूं एन फैक्टर निकालने, इसलिए आपको अभी लंबा लग रहा है, बाद में तो देखते ही बता दोगे आप लोग। बस अभी समझो एन फैक्टर निकालना आया नहीं आया, और झूठ बोलो कमेंट सेक्शन में आग लगा दो मेरे बेटा अगर आ गया समझ में N factor. A mod of X minus Y, N factor निकल गया। हाँ सर, अब क्या करना है सर? बिल्कुल आपको प्रॉब्लम थी, मुझे बैलेंस करना है, ठीक है सर, तो उसके लिए इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने हैं। इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने के लिए मैंने क्या किया, सबके एन फैक्टर निकाल डाले। और मेरे बेटा अपनी आत्मा में एक चीज संभाल लेना, किसी भी redox reaction में।
दो कंपाउंड के बीच में जो एन फैक्टर रेशियो होता है, बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो का रेसिप्रोकल है। अगर एन फैक्टर रेशियो देखो दोनों में वन इज टू सिक्स है, तो बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो सिक्स इज टू वन हो जाएगा। पलट दो मेरे बेटा, यहां छह लगाओ, यहां वन लगा दो, यहां टू इज टू थ्री है, पलट दो, थ्री इज टू टू कर दो। लो जी इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए मेरे बेटा, बस हो गए बैलेंस। सच बता रहा हूं, तू किताबी तरीकों से भी करना यही आएगा मेरे बेटा, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो चुके हैं मेरे बेटा। तो बेटा एन फैक्टर को पलट देने से इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो जाते हैं। शॉर्टकट से एन फैक्टर निकालो, तो रिवर्सिंग द एन फैक्टर, हाँ reversing the N factor ratio, N factor ratio को पलट दो। इधर N factor ratio one is to six था, तो बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो सिक्स इज टू वन कर दो। Reversing the N factor ratio balances the electron, इससे मेरे बेटा इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो जाते हैं। अब उसके बाद तो बड़ा आसान है, फिर तो एटम बैलेंस करने आते ही हैं, ठीक है ठीक है। तो देखो देखो कोई एटम बैलेंस करने का बाकी है क्या? इससे एन फैक्टर को पलट देने से इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए, फिर एटम बैलेंस करना तो बड़ा आसान है जी। देख लेते हैं, आयरन छह, तीन दूनी छह, ऑक्सीजन छह और इधर पांच ग्यारह, इधर देखो तीन तिया नौ और दो ग्यारह, ऑक्सीजन भी बैलेंस, वेनेडियम दो, वेनेडियम दो, ओ जी यहाँ सब बैलेंस है। आओ यहाँ आपको एटम भी बैलेंस करने की आवश्यकता नहीं है। वो सच्ची बोलो समझ में आया? बस इससे फटफट एन फैक्टर निकाल लो, एन फैक्टर को पलट दो, उससे मेरे बेटा, ठीक है ना, उससे क्या होता है ध्यान रखना, एन फैक्टर रेशियो जो है दो कंपाउंड के बीच में, बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो, क्योंकि ये तो मोल के हिसाब से पढ़ते हैं, छह मोल एक मोल खा रहा है, तो एन फैक्टर रेशियो जो होता है दो के बीच में, बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो का रेसिप्रोकल होता है। हाँ सर हाँ, इससे इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए। वाह सर वाह, दिल खुश हो गया। चलो वैसे अगला वाला करके बताओ, अगला वाला करके बताओ। अगला वाला क्या था, क्या दिया था मैंने? एच एन ओ थ्री। ध्यान से देखना, अरे कितने मस्त तरीके से शॉर्टकट हो गया, बहुत बढ़िया। H N O three plus H two S. अब इसको फटाक से आप लोग बैलेंस करके दिखाओगे, मैंने नहीं करना। N O plus S O two, come on मेरे बेटा। तो कैसे, सबसे पहले पहचानो रिडॉक्स है या नहीं है, तो उसके लिए ऑक्सीडेशन स्टेट लिखनी पड़ेगी। नाइट्रोजन की आ गई प्लस फाइव, यहां सल्फर की आ गई होगी प्लस माइनस टू, हाँ क्योंकि एक हाइड्रोजन पे प्लस वन होता है तो दो पे प्लस टू, तो एक सल्फर पे माइनस टू रहा होगा। नाइट्रोजन प्लस टू, सल्फर पे यहाँ प्लस फोर, तो यस। अब सबका एन फैक्टर निकाल दो फट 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 फट। A mod of X minus Y, मुझे फॉर्मूला पता है किसी भी कंपाउंड का एन फैक्टर निकालने का, A mod of X minus Y. बहुत बढ़िया सर जी। तो लो बेटा इसमें किसकी चेंज हो रही है? नाइट्रोजन की, प्लस फाइव से प्लस टू। एक मॉलिक्यूल में नाइट्रोजन का एक एटम, अपनी साइड में फाइव, नाइट्रोजन की अपोजिट साइड में ही दो है, एन फैक्टर इसका तीन आ गया। चलो इसका एन फैक्टर निकालो फटाक से। सल्फर का चेंज हो रहा है माइनस टू से प्लस फोर, एक मॉलिक्यूल में एक ही एटम है सल्फर का तो एक, अपनी साइड में minus two minus Y, opposite side में कितनी है सल्फर की? फोर, एक्स माइनस वाई होता है ना, हाँ, तो ये हो गया माइनस सिक्स, मॉड के बाहर आके प्लस सिक्स, मॉड के बाहर सब प्लस हो जाता है। एनओ की निकालो, नाइट्रोजन की चेंज हो रही है जी इसमें, हाँ देखो ना प्लस टू से, एक मॉलिक्यूल में एक एटम अपनी साइड में दो है, अपोजिट साइड में नाइट्रोजन की फाइव है, माइनस थ्री, मॉड के बाहर आके प्लस थ्री। यहां आ जाओ, सल्फर की चेंज हो रही है प्लस फोर से माइनस टू, एक मॉलिक्यूल में एक एटम अपनी साइड में ऑक्सीडेशन स्टेट चार, अपोजिट साइड में माइनस टू, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, अरे X minus Y minus minus two है ना, तो प्लस टू, तो ये कितना हो गया छह। घबराओ मत, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए जी। N factor ratio three is to six, इसी को लिख सकता हूं वन इज टू टू, हाँ सर थ्री इज टू सिक्स को लिख सकते हैं one is to two, six is to three भी कर देते तो भी कोई गलत नहीं है, हाँ, but ratio N factor ratio का रेसिप्रोकल होता है मोल रेशियो, हाँ रेशियो का, यहाँ थ्री इज टू सिक्स को लिख सकता हूँ वन इज टू टू। अब लो N factor ratio one is to two, तो बैलेंस इक्वेशन में mole ratio two is to one, one is to two, two is to one. ले जी एन फैक्टर रेशियो को अगर पलट देते हो तो इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो जाते हैं मेरे बेटा, हो गए इलेक्ट्रॉन बैलेंस, लॉस और गेन बराबर हो गया। अब बस बाकी के एटम बैलेंस कर ले मेरे बेटा, ठीक है ना, हाँ अब बस बैलेंस कर, और ध्यान रख हाइड्रोजन ऑक्सीजन को सबसे एंड में बैलेंस करना है पानी डाल के, हाइड्रोजन ऑक्सीजन सबसे, तो बाकी एटम देख, नाइट्रोजन दो दो बैलेंस है, सल्फर एक एक बैलेंस, हाइड्रोजन ऑक्सीजन ही रह गए। इधर देख हाइड्रोजन दो और दो चार, इधर है ही नहीं, हाइड्रोजन चार है उधर, इधर है ही नहीं हाइड्रोजन, तो पानी डाल के बैलेंस करते हैं, ठीक है ना, अब तो सिंपल बैलेंसिंग है, तो ले टू एच टू ओ करना पड़ेगा, तो हाइड्रोजन चार हो गए, जादू होता है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन में से किसी एक को बैलेंस कर पानी डाल के, दूसरा अपने आप हो जाता है। देख ऑक्सीजन हो गया होगा कैसे, दो तिया छह, छह ऑक्सीजन, इधर देख दो दो चार और दो छह, जादू जादू जी। सबसे एंड में हाइड्रोजन ऑक्सीजन को बैलेंस करो पानी डाल के, हाइड्रोजन ऑक्सीजन में से किसी एक को बैलेंस करोगे पानी डाल के तो दूसरा अपने आप बैलेंस हो जाता है। यही जादू है मेरे बेटा, और झूठ ना बोलो। अब फट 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 एन फैक्टर निकाल के, सारी प्रॉब्लम ही बेटा क्या थी, आपको, आपको इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने नहीं आते, एटम बैलेंसिंग तो आसान है, है ना। हाँ बहुत बढ़िया सर जी, दिल खुश हो गया। चलो अब एक और करते हैं, मिलके करेंगे, आप भी करना मैं भी करूंगा आपके साथ, है ना। हाँ चलो आओ मेरे बेटा, बिल्कुल कर सकते हो आप, एक टीचर जितने ही आप भी चैंपियन बन सकते हो, बस ध्यान से सुनो ना। चलो अब मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं, इसको जो बच्चा मेरा करके बताएगा उसको तो बहुत सारा के एम एन ओ फोर, ठीक है जी, मैंने ले लिया मेरे बेटा यहां पर, हम्म ठीक है, ऐसे ले लेते हैं। चलो और आसान वाला दे देता हूं मैं आप लोगों को ना, हाँ आसान नहीं, थोड़ा सा अच्छा कर, और अच्छा बनाता हूं इसको मैं। K two C R two O seven, ठीक है sir, H two C two O four, okay sir, oxalic acid in presence of H C L, ठीक है सर, दे रहा है C R C L three plus C O two, okay, और के सी एल। ये है मेरे बेटा रिएक्शन। मैं कह रहा हूं इसको बैलेंस करके दिखाओ, बिल्कुल नहीं घबराना, फट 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 वैसे ही करो मेरे बेटा। एन फैक्टर रेशियो निकाल दो पहले, उसके लिए ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी होगी ना सबकी। हाँ यहां क्रोमियम की निकाल के देखो, प्लस सिक्स आ गई होगी, ऑक्सीडेशन स्टेट होता है चार्ज ऑन वन एटम, एक क्रोमियम पे प्लस सिक्स आ गया होगा। यहां कार्बन की निकाल के देखो, प्लस थ्री आ गई होगी, ऑक्सीडेशन स्टेट कार्बन की, ऑक्सीडेशन स्टेट होता है चार्ज ऑन वन एटम। यहां क्रोमियम की निकालो, प्लस थ्री आ गई होगी, क्योंकि हेलोजन पे माइनस वन, मेटल्स के साथ तो वही क्लोरीन माइनस वन शो करेगा एक, क्रोमियम पे प्लस थ्री, कार्बन पे प्लस फोर आ गई होगी। पता लग गया किसका रिडक्शन है किसका ऑक्सीडेशन है। ध्यान से देखो, क्रोमियम प्लस सिक्स से प्लस थ्री तो रिडक्शन, कार्बन प्लस थ्री से प्लस फोर ऑक्सीडेशन। हाँ सर, तो बस सबसे पहला काम बैलेंस करना है, तो अपन को क्या करना है, इलेक्ट्रॉन बैलेंस। इलेक्ट्रॉन बैलेंस कैसे होते हैं, एन फैक्टर रेशियो का पलट दो। हाँ तो चलो पहले एन फैक्टर निकाल लो, उसके लिए किसकी चेंज हो रही है, क्रोमियम की। एन फैक्टर हमेशा याद रखना, A mod of X minus Y, ठीक है मेरे बेटा, बहुत बढ़िया। यहां पे किसकी चेंज हो रही है, क्रोमियम की। देखो ना, प्लस सिक्स से प्लस थ्री, एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है क्रोमियम के, दो, तो ए हो गया दो। कितनी अपनी साइड में, सिक्स, अपोजिट साइड में क्रोमियम की थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है। लो जी हो गया तीन दूनी छह, एन फैक्टर छह आया। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, किसकी चेंज हो रही है, कार्बन की। हाँ एक मॉलिक्यूल में कार्बन का कितना एटम है, दो, अपनी साइड में कितनी है, थ्री, कार्बन की अपोजिट साइड में कितनी है, फोर। ये हो गया माइनस वन, मॉड के बाहर आके plus one, two into one अरे बोलो ना, हाँ two into one N factor two. अब ऐसे ही यहां आ जाओ, इसका एन फैक्टर नहीं निकाल सकते मेरे बेटा क्योंकि इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट, हाँ चलो अभी देखते हैं उसको आगे, पहले इधर ही देख लो। तो मेरे बेटा यहां निकालो एन फैक्टर, क्रोमियम की चेंज हो रही है प्लस थ्री से प्लस सिक्स, अब एक मॉलिक्यूल में एक एटम है, अपनी साइड में ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री, क्रोमियम की अपोजिट साइड में है सिक्स, ये हो गया माइनस थ्री, मॉड के बाहर आके प्लस थ्री। कार्बन की निकालो, कार्बन की चेंज हो रही है एक मॉलिक्यूल में एक एटम, अपनी साइड में है चार, अपोजिट साइड में कार्बन की है थ्री। लो जी एन फैक्टर कितना आया, एन फैक्टर आ गया वन। बिल्कुल ना घबराओ, बिल्कुल ना घबराओ। अब मेरे बेटा एन फैक्टर रेशियो का रेसिप्रोकल होता है बैलेंस इक्वेशन में mole ratio. N factor ratio three is to one, ratio बोल रहा हूं बार बार, N factor ratio three is to one, तो बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो पलट दो, वन इज टू थ्री होगा। वाह सर वाह। ऐसे ही यहां N factor ratio three is to one, तो बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो इन दोनों में वन इज टू थ्री हो जाएगा। बल बट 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 इसमें एक चीज याद रखना, अगर इसको आप वन इज टू थ्री लिखोगे तो मेरे बेटा देखो यहां बैलेंस नहीं होएगा। क्यों? क्योंकि यहां पे दो क्रोमियम है, इधर एक ही रह जाएगा, तो वन इज टू थ्री को ही मैं लिख सकता हूं, रेशियो बोला है मेरे बेटा, N factor ratio three is to one है, इसी को मेरे बेटा मैं लिख नहीं सकता क्या सिक्स इज टू टू? अरे बात तो सेम ही है, रेशियो का रेसिप्रोकल करना है, तो N factor ratio three is to one बोलूं या सिक्स इज टू टू, बात सेम है। तो मोल रेशियो पलट दो, टू इज टू सिक्स। हाँ सर, क्यों किया, क्यों किया? इधर दो क्रोमियम, इधर दो क्रोमियम, यहां कार्बन तीन दूनी छह, ये मेरे बेटा छह, बात वही है, रेशियो होता है मेरे बेटा, तो उस हिसाब से हमने कर लिया। वाह सर जी वाह, बिल्कुल सर, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए, अब इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए, अब बस बाकी एटम बैलेंस कर लो, ठीक है। सबसे एंड में हाइड्रोजन ऑक्सीजन करना है पानी डाल के, ठीक है सर, आ गया सर समझ में। अब सर क्रोमियम तो सर, क्रोमियम और कार्बन तो यही हो गए थे सर। अब देखो पोटेशियम दो है, यहां पोटेशियम दो है, इधर एक ही लग रहा है, तो इसको दो कर लो सर। अब इनको तो नॉर्मल करते हैं एटम की तरह बैलेंस, इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए, एन फैक्टर रेशियो को पलट देने से इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो गए मेरे बेटा, ठीक है सर। अब बस एटम बैलेंस करो, यहाँ पोटेशियम दो था तो इधर दो करना पड़ेगा। अब क्लोरीन देखो, यहाँ है दो तिया छः और दो आठ, आठ क्लोरीन है तो यहीं से आए होंगे, आठ एच सी एल करना होगा, बिल्कुल सर। सब एटम बैलेंस है, केवल हाइड्रोजन ऑक्सीजन। चलो हाइड्रोजन को बैलेंस कर लेते हैं, तीन दूनी छः, आठ छः चौदह, चौदह हाइड्रोजन है, इधर हाइड्रोजन दिख नहीं रहे, तो बेटा सेवन एच टू ओ कर ले।
हाइड्रोजन सात दूनी चौदह, बिल्कुल। ऑक्सीजन अपने आप हो गया होगा बैलेंस, कैसे देखो जरा, सात ऑक्सीजन, तीन चौक बारह, बारह और सात उन्नीस ऑक्सीजन है। यहां भी देखो छह दूनी बारह और सात उन्नीस। वाह बेटा जी वाह, समझ में आया कितना आसान हो गई अब बैलेंसिंग। ग्रेट ग्रेट ग्रेट। तो मेरे बेटा एन फैक्टर ऐसी फट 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 निकालते हैं अपन लोग और मेरे बेटा आंसर निकाल लेते हैं, ठीक है ना। एन फैक्टर रेशियो का रेसिप्रोकल कर दो, रेशियो बोल रहा हूं मैं, एन फैक्टर रेशियो का रेसिप्रोकल कर दो, उसे आपके इलेक्ट्रॉन बैलेंस हो जाते हैं मेरे बेटा। क्लियर हो गया? तो इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने के बाद तो फिर तो बड़ा आसान है, फिर तो जैसे एटम बैलेंस करते हो वैसे कर लो, है ना। सबसे एंड में हाइड्रोजन ऑक्सीजन को बैलेंस करना है पानी डाल के, वो भी हाइड्रोजन ऑक्सीजन में से किसी एक को पकड़ के चलो, दूसरा अपने आप बैलेंस हो जाता है। आ गया समझ में? ओ ग्रेट। हाँ, तो मेरे बेटा जी को बैलेंसिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी, शाबाश। अब मेरे बेटा इसमें एक चीज आती है, सब लोग बहुत बहुत ध्यान से देखना, इससे ना काफी हद तक आप काफी कुछ चीजें कर लोगे मेरे बेटा, ठीक है ना। हाँ, अब मेरे बेटा इसमें एक चीज आती है आपका डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होते हैं। ये कुछ स्पेशल टाइप के <coughs> डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन, ये भी REDOx reaction ही है but special type of redox reaction है। तो क्या होते हैं ये मैं अपने बच्चों को बता देता हूं। अभी तक आपने जितने भी, क्योंकि ये NEET में आया हुआ क्वेश्चन है, चार आपको ऑप्शन दे देगा और बोलेगा कि डिस, आप बताओ कि भाई कौन सा डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है। अभी तक हमने जितने भी रिडॉक्स किए हैं उनमें क्या देखा उन रिएक्शन में, किसी एक एलिमेंट का रिडक्शन होता है, किसी दूसरे का ऑक्सीडेशन होता है। बिल्कुल सर, बट डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन वो REDOx reaction है जिसमें सेम एलिमेंट का रिडक्शन, सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन है। कैसे सर? तो सुनो बेटा बहुत ध्यान से देखना। मैंने आपको ऐसे दे दिया तो एक रिएक्शन Cu plus one से Cu plus two, ठीक है ना, और Cu zero. अब मुझे ईमानदारी से बोलो, ये कि मैंने ऐसे रिएक्शन दे दिया, प्लस वन से प्लस टू क्या हुआ है मेरे बेटा, प्लस वन से प्लस टू, सही बात, सब बात है, इलेक्ट्रॉन छोड़ा होगा तो ऑक्सीडेशन हो गया कॉपर का। बट प्लस वन से ही जीरो में भी जा रहा है। हाँ सर, प्लस वन से जीरो तो बेटा पॉजिटिव से जीरो तो नेगेटिव लिया होगा, तो रिडक्शन। ओहो, इस रिएक्शन में कॉपर ही रिड्यूस हो रहा है और कॉपर ही ऑक्सीडाइज, ऑक्सीडाइज होकर प्लस वन से प्लस टू जा रहा है, रिड्यूस भी हो रहा है यही प्लस वन से जीरो। ओ सर, तो ऐसे रिएक्शंस को बोलते हैं डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन। ये भी REDOx reaction ही है, बस क्या होता है इनमें सेम एलिमेंट।
के कुछ एटम रिड्यूस होते हैं, कुछ एटम ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। बहुत बढ़िया सर जी। अब जैसे और दिखा देता हूं मेरे बेटा, जैसे इसमें देखो NaOH की प्रेजेंस में आयोडीन, ये मेरे बेटा देता है आपको NaIO3। क्या ये डिस्प्रपोर्शनेशन है? ईमानदारी से बताओ, क्या ये डिस्प्रपोर्शनेशन है? ईमानदारी से बताओ, आप लोगों ने बताना है, मैं नहीं बताऊंगा मेरे बेटा। क्या ये डिस्प्रपोर्शनेशन है? आ जाओ, आयोडीन अपनी प्योर फॉर्म में तो ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो, सही बात है सर, किसी और से तो बॉन्ड बना नहीं रहा, प्योर फॉर्म में। यहाँ पे आयोडीन की निकालो मेरे बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट, प्लस फाइव आ गई होगी, हाँ सर। इधर निकालो सोडियम पे, एक सोडियम पे प्लस वन होता है तो एक आयोडीन पे माइनस वन, हाँ सर। आयोडीन जीरो से ही प्लस फाइव, जीरो से प्लस फाइव तो इलेक्ट्रॉन छोड़ा है, तो आयोडीन के कुछ एटम ऑक्सीडाइज हुए हैं, और आयोडीन इधर जीरो में ही है, बट ये जीरो से माइनस वन में भी जा रहा है। ओहो, तो इलेक्ट्रॉन जीरो से माइनस वन तो इलेक्ट्रॉन लिया भी होगा, कुछ एटम ने इलेक्ट्रॉन लिया होगा, रिडक्शन भी हुआ है। तो आयोडीन का ही ऑक्सीडेशन, आयोडीन का ही reduction. Yes sir, this is a disproportionation reaction. आ गया ना समझ में? हाँ, और बताओ, और बताओ, और बताओगे मेरे बेटा बताएंगे, मैंने नहीं बताना। H2O2 दे रहा है H2O plus O2, क्या ये डिस्प्रपोर्शनेशन है? ईमानदारी से बता देंगे मेरे बेटा, इज इट अ डिस्प्रपोर्शनेशन? हम्म, ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड है मेरे बेटा। देखो ना, एक हाइड्रोजन पे प्लस वन होता है तो दो हाइड्रोजन पे प्लस टू, तो दो ऑक्सीजन पे होना चाहिए माइनस टू, तो एक ऑक्सीजन पे कितना हो गया माइनस वन। हाँ सर, एक एटम पे चार्ज ही तो ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो यहाँ माइनस वन है तो पेरोक्साइड है। यहाँ पे बेटा एक हाइड्रोजन पे प्लस वन तो दो हाइड्रोजन पे प्लस टू, तो एक ऑक्सीजन पे रहा होगा माइनस टू, ये प्योर ऑक्सीजन है तो जीरो, तो ऑक्सीजन माइनस वन से माइनस टू तो इलेक्ट्रॉन लिया होगा रिडक्शन, ऑक्सीजन माइनस वन से जीरो इलेक्ट्रॉन छोड़ा होगा। लो जी, ऑक्सीजन का ही रिडक्शन है, ऑक्सीजन का ही ऑक्सीडेशन, तो ये भी डिस्प्रपोर्शनेशन है। आ गया समझ में? पहचान लोगे आज के बाद, बहुत बढ़िया। तो यस सर, तो disproportionation reaction are those redox reactions, those redox reactions, हाँ, those redox reaction in which same element, okay, in which same element undergoes oxidation as well as reduction. बहुत बढ़िया, oxidation as well as reduction. ठीक है सर, डिस्प्रपोर्शनेशन भी याद रहेगा। ठीक है सर, अब इसमें ना रिडॉक्स में एक और क्वेश्चन आते हैं, कोई भी रिएक्शन दे देता है अजीब अजीब से redox reaction, और हमसे इक्विवेलेंट वेट निकालने के लिए पूछता है। हैं सर, इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालें? चलो वो भी करा देता हूं मेरे बेटा पांच मिनट में। डिस्प्रपोर्शनेशन पहचानने के लिए आएगा, पहचान लोगे ना, बहुत बढ़िया। अब मेरे बेटा जी सब लोग अब ध्यान से देखना, अब इक्विवेलेंट वेट निकालने के लिए भी आता है आपको क्वेश्चन। ठीक है सर, तो मेरे बेटा मिनिमम पॉसिबल टाइम में मैं सारे टॉपिक्स आपके कवर करने का प्रयास कर रहा हूं और उनको किस कैसे शॉर्टेस्ट पॉसिबल वे में आंसर कर सकते हैं ट्रिक के साथ, तो मैं वो आपको बता रहा हूं इसमें, ठीक है। आपने देखा होगा कोई भी रिएक्शन देता है, मान लो ऐसे ही दे दिया, मैं कोई एक रिएक्शन ले लेता हूं, K M N O four, ठीक है सर, प्लस एच टू एस, हाँ sir, in presence of H C L, ठीक है सर, M N C L two, बिल्कुल, एस ओ थ्री, बिल्कुल, ये रिएक्शन दे दिया, ऐसे रिएक्शन दे देगा और कहेगा आपको, क्वेश्चन देखो कैसे पूछता है, कहता है calculate equivalent weight of K M N O four. हाँ सर, ऐसे तो बहुत क्वेश्चन देखे हैं, तो आज के बाद कभी घबराना नहीं मेरे बेटा, आज के बाद ध्यान रखना, दुनिया में किसी भी एलिमेंट का अगर इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो उसका एक ही फॉर्मूला होता है, उसी कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट डिवाइडेड बाय उसका एन फैक्टर। ओके सर, याद रहेगा सर। तो किसी भी एलिमेंट का, किसी भी एलिमेंट का अगर मेरे बेटा, अगर किसी भी एलिमेंट का आपको, हाँ, किसी भी एलिमेंट का अगर आपको बेटा निकालना है इक्विवेलेंट वेट, तो है ना, किसी भी कंपाउंड का, तो उसका molecular weight by N factor मेरे बेटा कर लेना। के एम एन ओ फोर का निकालना है तो देखो कितनी आसानी से कर सकते हैं सर, एन फैक्टर तो आता है निकालना शॉर्टकट से। <laughs> हाँ सर, शॉर्टकट से निकालना आता है सर। ये प्लस सेवन है, करके देखो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन आई होगी। हाँ सर, यहाँ मैंगनीज की प्लस टू, बिल्कुल सर, हेलोजन पे माइनस वन, एक पे, दो पे माइनस टू, तो मैंगनीज, तो लो जी एन फैक्टर आ गया, बस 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 बस, A mod of X minus Y, yes sir, बिल्कुल सर, एन फैक्टर होता है A mod of X minus Y. Sir manganese की चेंज हो रही है इसमें प्लस सेवन से प्लस टू, मैंगनीज का एक मॉलिक्यूल में एक एटम है, अपनी साइड में सेवन है, अपोजिट साइड में मैंगनीज की दो है सर, एन फैक्टर पांच है सर इसका, तो लो जी इसका इक्विवेलेंट वेट आ गया के एम एन ओ फोर का, इसका मॉलिक्यूलर वेट नहीं पता, मान लो एम है ना, वैसे निकाल भी सकते हैं, वो दिया होगा by N factor, N factor पांच है, लो जी लो हो गया, हो गया मेरे बेटा, सोचने की जरूरत ही नहीं। Where M is the molecular mass, M is the molecular mass of K M N O four. बहुत बढ़िया सर, ऐसे निकल जाता सर इतनी आसानी से। हाँ भाई इतनी आसानी से निकलता है। आज अब मैं अगले से पूछ रहा हूं, आप लोगों को आंसर करना है, मैंने नहीं करना, मेरे बच्चे ने बताना है। ठीक है सर, बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं सर। चलो अब मुझे आप लोग बताना, मैं पूछ रहा हूं एफ ई, हाँ हाँ, F E two C two O four whole thrice, ठीक है सर, प्लस है ना इन प्रेजेंस ऑफ के एम एन ओ या K two C R two O seven, ठीक है sir, K two C R two O seven, ठीक है, in presence of H C L दे रहा है C R C L three, ठीक है ना, हाँ, और ये दे रहा है आपका C R C L three plus C O two, C O two plus F E C L three. Okay, चलो ऐसे दे दिया मैंने, ऐसे दे दिया मेरे बेटा, अब ईमानदारी से बताना, ठीक है ना। इसमें मैं कह रहा हूं चलो इसका इक्विवेलेंट वेट बताओ, मैं कह रहा हूं equivalent weight of ferric oxalate, ferric oxalate, okay okay मेरे बेटा जी बहुत ध्यान से देखना, फेरिक ऑक्सलेट में आप सोच रहे हो चलो आयरन का निकाल लेते हैं, ठीक है ना, हाँ वो तो बड़ा आसान है इक्विवेलेंट वेट, तो इसका molecular weight by N factor. तो अब पहले ये देखो किसकी चेंज हो रही है, सुनो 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 बेटा, यहां पे अगर आयरन की निकालो कितनी आएगी, बताया ऑक्सलेट पे कितना चार्ज होता है, जल्दी से बताओ। ऑक्सलेट पे मेरे बेटा चार्ज होता है माइनस टू ओवरऑल, तो एक ऑक्सलेट पे माइनस टू, तीन पर माइनस छः, आयरन की मान लो एक्स, तो एक पर एक्स तो दो पे दो एक्स, बिल्कुल, एक ऑक्सलेट पे माइनस टू तो तीन पे माइनस छः, वाह सर वाह, सर एक्स आ गया सर प्लस थ्री, तो आयरन की प्लस थ्री आ गई है सर यहां, बिल्कुल बेटा जी आयरन की प्लस थ्री है, बहुत बढ़िया, आयरन की प्लस थ्री है सर, यहां भी देखो प्लस थ्री आ गई, तो आयरन की चेंज नहीं हुई भाई, एक ऑक्सलेट पे माइनस टू मैंने बोला है ना, पूरा ग्रुप का ले लेते हैं जो नॉन ग्रुप है, हाँ, तो आयरन की चेंज नहीं हो रही इसमें, तो फिर सर किसकी चेंज हो रही है बेटा, कार्बन की हो रही है। कैसे, ऑक्सलेट में ऑक्सलेट आयन ये है, ये होता है, हाँ सर, कार्बन की निकाल इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट, मान ले एक, एक एटम पे एक्स, ऑक्सीडेशन स्टेट एक एटम पे चार्ज, तो दो एटम पे दो एक्स, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, चार पे माइनस आठ, ऑक्सलेट पे टोटल चार्ज माइनस टू होता है, हाँ सर, तो ऑक्सलेट में कार्बन की आ गई, ये उधर जाके प्लस का हुआ तो प्लस सिक्स, ओहो ऑक्सलेट में कार्बन की प्लस थ्री होती है सर, आयरन की तो चेंज ही नहीं हुई थी सर इस रिएक्शन में। ऑक्सलेट में कार्बन की प्लस थ्री होती है oxidation state, oxidation state is charge on one atom, यहां पे प्लस, सर जी कार्बन की चेंज हो रही है सर इसमें, हाँ सर कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हुई है, तो लो एन फैक्टर निकल गया।
एक मॉलिक्यूल में कार्बन के कितने एटम है जल्दी बताओ, दो तिया छह। अरे पूरे एक मॉलिक्यूल में इसके छह एटम है, दो तिया छह, हाँ ए हो गया छह। अपनी साइड में कितनी है कार्बन की, तीन, अपोजिट साइड में कार्बन की कितनी है, चार, माइनस वन मॉड के बाहर आ गए, एन फैक्टर छह है जी, बहुत बढ़िया। तो इक्विवेलेंट वेट बेटा इसका एम बाई सिक्स आएगा। आयरन की चेंज नहीं हुई मेरे पगलू, यहां भी प्लस थ्री थी, यहां भी प्लस थ्री है, तो आयरन की चेंज ही नहीं हुई। फेरिक ऑक्सलेट में, ऑक्सलेट में कार्बन की प्लस थ्री है, यहां कार्बन की प्लस फोर, तो कार्बन की चेंज हो रही है। तो यस, तो एक मॉलिक्यूल में कार्बन के कितने एटम है, दो तिया छह, एक मॉलिक्यूल में छह एटम, अपनी साइड में थ्री है, अपोजिट साइड में चार। आया समझ में? बहुत बढ़िया मेरे बेटा। और अगर मैं बैलेंस करने के लिए बोलूं वो भी कर सकते हो आप, कैसे, चलो यहां भी आ जाओ, बैलेंस भी कर सकते हो, रेशियो पता लग जाएगा बेटा। यहां देखो क्रोमियम की प्लस सिक्स आई होगी, यहां प्लस थ्री है, हाँ तो इसका एन फैक्टर निकालो, दो एटम है क्रोमियम के, अपनी साइड में छह, अपोजिट साइड में तीन, तो इसका भी एन फैक्टर छह, N factor ratio one is to one, तो बैलेंस इक्वेशन में मोल रेशियो भी वन इज टू वन। लो जी लो, और झूठ ना बोलो। फिर उसी जो यहां आएगा रेशियो, उसी रेशियो में इधर भी कर देंगे, पलट देंगे, बट ध्यान रखना है कि यहाँ पे एटम बैलेंस हो क्रोमियम और कार्बन वाले। हाँ सर अच्छे से आ गया सर समझ में। इक्विवेलेंट वेट निकाल लोगे ना, बहुत आसान, बस शॉर्टकट से एन फैक्टर निकाल लो, आपको इक्विवेलेंट वेट आ जाता है। आ गया मेरे बेटा जी समझ में। अब चलो इसमें लास्ट चीज करते हैं बेटा, जो आपको ज्यादा ट्रबल करती है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है मेरे बेटा। Oxidising agent and reducing agent क्या होते हैं, oxidising agent and reducing agent क्या होते हैं, ये मैं डिटेल में बता देता हूं, आपको मजा सा आ जाएगा बेटा, क्योंकि इसके क्वेश्चनों में आपको कई बार दिक्कत होती है। मैं बार बार एक स्टेटमेंट याद रखने के लिए बोल रहा हूं, किसी भी रिएक्शन में दो कंपाउंड के बीच में जो एन फैक्टर रेशियो होता है वो बैलेंस इक्वेशन में जो मोल रेशियो आएगा उसका रेसिप्रोकल होता है। हाँ सर। अब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं ये मैं अपने बच्चे को बताता हूं। बस मेरे बेटा मैं थोड़ा सा बस पानी पी लेता हूं जादुई रूप से, ठीक है ना, और फिर अपन इमीडिएट शुरू करते हैं। तो बेटा जी अब हम करते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं, ध्यान से देखना बेटा। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होते हैं बेटा, वो केमिकल स्पीसीज किसी भी REDOx reaction में जो दूसरों को ऑक्सीडाइज करते हैं और खुद रिड्यूस हो जाएंगे। सुनो ना, मुझे आपको ऑक्सीडाइज करना है तो मुझे आप में से इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ेंगे ना, और आप में से अगर मैं इलेक्ट्रॉन तभी निकाल पाऊंगा जब आपके निकाले हुए इलेक्ट्रॉन को मैं लूंगा। तो अगर मुझे आपको ऑक्सीडाइज करना है तो खुद रिड्यूस होना पड़ेगा। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो केमिकल स्पीसीज हैं किसी भी REDOx reaction में जो दूसरे को ऑक्सीडाइज करती हैं और खुद रिड्यूस हो जाती हैं। ठीक है सर, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स ऑक्सीडाइज अदर्स, ठीक है, दू, दूसरों को ऑक्सीडाइज करते हैं, oxidise others and get reduced. ठीक है सर, क्लियर हो गया। अब सर कोई एग्जाम्पल दो सर इसका, ठीक है। तो बेटा सबसे कॉमन एग्जाम्पल जो आपको दो याद रखने हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है बेटा, पहला KMnO4 और दूसरा मेरे बेटा K2Cr2O7। ये बेटा दोनों स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, दूसरे एलिमेंट्स को उनकी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट तक ऑक्सीडाइज कर देते हैं, ठीक है। अब बेटा दूसरों को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं तो खुद रिड्यूस होना पड़ेगा। जैसे कि मैं आप एग्जांपल ले लेता हूं, जैसे मान लो KMnO4, ठीक है मेरे बेटा, ये ऑक्सैलिक एसिड, ठीक है, इन प्रेजेंस ऑफ मान लो HCl, ये दे रहा है MnCl2। अब ध्यान से देखना मेरे बेटा जी, प्लस CO2 ऐसे दे रहा है। यहाँ मैंगनीज मेरे बेटा प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ऑक्सैलिक एसिड में कार्बन प्लस थ्री में होता है, यहाँ प्लस फोर में गया, मैंगनीज प्लस सेवन है, यहाँ करो तो प्लस टू। अब देखो KMnO4 जब इससे रिएक्ट किया तो ये ऑक्सीडाइज हो गया। हाँ सर, कार्बन का ऑक्सीडेशन हुआ है, कार्बन की मैक्सिमम तो प्लस फोर ही पॉसिबल है, आउटर मोस्ट में कार्बन में चार ही होते हैं। हाँ सर, तो KMnO4 ने इसको ऑक्सीडाइज कर दिया, ठीक है सर, और खुद देख रिड्यूस हो गया। हाँ सर, प्लस सेवन से प्लस टू, तो यस, तो हम बोलेंगे कि ये दूसरे को ऑक्सी, तो किसी ऐसे भी याद रखो ना, पूरे रिएक्शन में जो खुद रिड्यूस हो जाए वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, मतलब खुद रिड्यूस हो रहा है तो दूसरे को ऑक्सीडाइज कर रहा है। ठीक है सर, ये क्लियर हो गया सर अच्छे से, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। हाँ, अब रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं मेरे बेटा, जैसे ही बिल्कुल यहां पे जैसा ही है, बिल्कुल सेम, जो दूसरों को रिड्यूस करे, दूसरों को, वो केमिकल स्पीसीज जो दूसरों को रिड्यूस करे और खुद ऑक्सीडाइज हो जाए, ठीक है सर, विच रिड्यूस अदर्स, ठीक है, which reduce others and itself gets oxidise, और खुद ऑक्सीडाइज, इटसेल्फ गेट्स ऑक्स। भाई मैं दूसरों को रिड्यूस कब करूंगा, मैं आपको रिड्यूस कब करूंगा, जब मैं आप में इलेक्ट्रॉन डालूंगा तो आप रिड्यूस हो जाओगे। तो अगर आप में मुझे इलेक्ट्रॉन डालने हैं तो अपने अंदर से निकालने पड़ेंगे ना, मुझे खुद लूज करने पड़ेंगे। तो अगर मुझे आपको रिड्यूस करना है तो खुद मुझे ऑक्सीडाइज होना पड़ेगा बेटा जी, ठीक है सर। तो reducing agent are those chemical species which reduce others and itself get oxidise. बिल्कुल सर, बिल्कुल आ गया सर समझ में। और इसका सबसे जबरदस्त एग्जाम्पल आपको याद रखना है सोडियम थायोसल्फेट, या जिसको अपन बोलते हैं मेरे बेटा हाइपो सॉल्यूशन, ठीक है ना। हाँ, तो मेरे बेटा इसमें बस एक रिएक्शन आपको जो याद रखना होता है, इसका भी मैं एग्जाम्पल करा देता हूं। हाइपो कभी भी आयोडीन के साथ रिएक्ट करता है ना मेरे बेटा, ठीक है सर, आयोडीन के साथ अगर रिएक्ट करता है तो, तो मेरे बच्चे ये क्या करता है, ये रिड्यूसिंग एजेंट है, ये इसको रिड्यूस करेगा आयोडीन प्योर है तो जीरो में, हेलोजन मैक्सिमम रिड्यूस होके कितना ले सकता है, एक, तो ये रिड्यूस होके माइनस वन में चला जाता है। ये रिड्यूस हुआ तो इसको, इसने रिड्यूस किया है इसको, हाँ तो ये रिड्यूसिंग एजेंट है, इसको रिड्यूस कर रहा है, खुद ऑक्सीडाइज होगा और खुद ऑक्सीडाइज होके जाता है N A two four, N A two S four O six. यहाँ पे सल्फर देख लेना प्लस टू में होगा ऑक्सीडेशन स्टेट, यहाँ निकाल लेना प्लस ढाई, तो ले पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया ना, तो ऑक्सीडेशन हुआ है। तो इसने इसको रिड्यूस किया है और खुद ऑक्सीडाइज हो गया, प्लस टू से प्लस ढाई, पॉजिटिव बढ़ गया तो इलेक्ट्रॉन छोड़ा होगा। हाँ सर, तो ये आपको याद रखने हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं। और I hope मेरे बेटा जी आप लोगों को redox reaction में जो जो मेन मेन चीज थी, जहां जहां मेरे बेटे जी neet, neet पूछता है तो वहां के मेरे बेटा मैंने आप लोगों को कंसेप्ट करा दिए हैं। इक्विवेलेंट वेट आएगा किसी भी रिएक्शन में तो मेरा बच्चा फोड़ सकता है। चलो मैं जल्दी से आपसे पूछ लेता हूँ, एक क्वेश्चन है बेटा प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, अब इसको जल्दी से मेरे साथ आंसर करके बता देना, ठीक है। हाँ क्वेश्चन ये है कि भाई रिएक्शन ये है FeO plus V two O five, हाँ VO plus F E two O three. अब मैं इसमें पूछ रहा हूं, है ना, और दे रखा है molecular weight, molecular weight of V two O five आपको दे रखा है मान लो M, ठीक है सर। कह रहा है इसका इक्विवेलेंट वेट निकालो, come on, equivalent weight of V two O five निकालो, जल्दी से बताओ। ए ऑप्शन क्या होएगा, M by two, B M by three, C M by five, D none. जल्दी से बताएंगे मेरे बेटा। इक्विवेलेंट वेट किसी भी रिएक्शन में निकालने के लिए आए तो मेरे बेटा आपको आसानी से पता है इक्विवेलेंट वेट होता है molecular weight by N factor. तो एन फैक्टर किसी भी redox reaction में शॉर्टकट से निकाल सकते हैं। कैसे, यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो वैनेडियम की प्लस फाइव, यहाँ प्लस टू, बहुत बढ़िया। तो मेरे बेटा इसका N factor shortcut A mod of X minus Y, vanadium की चेंज हो रही है, एक मॉलिक्यूल में दो एटम है तो अपनी साइड, है ना, अपनी साइड में ऑक्सीडेशन स्टेट पांच, वेनेडियम के अपोजिट साइड में दो, तो लो जी दो तिया छः, एन फैक्टर छः है, तो इसका वी टू ओ फाइव का इक्विवेलेंट वेट मेरे बेटा, मॉलिक्यूलर वेट तो एम दिया हुआ था, एन फैक्टर है छः, तो equivalent weight M by six होना चाहिए, तो right answer will be D. ईमानदारी से बोलो मेरे बेटा, अब रिडॉक्स की बैलेंसिंग भी आसान लग रही नहीं लग रही? तो ये बेटा शॉर्टेस्ट वे में हम जो 90 मिनट्स के अंदर बेटा जो कर पाए, ठीक है ना, वैसे तो चैप्टर बड़े बड़े होते हैं, ठीक है ना, इन्हीं को करने में मेरे बेटा 15-15 घंटे लगते हैं, बट हाँ एक हमारी रिवीजन है बेटा माइंड मैप सीरीज में, हमने डेढ़ घंटे के अंदर हम जितना कर सकते थे हम लोगों ने किया है मेरे बेटा। और I hope आज की क्लास में मेरे बेटा इससे आपको थर्मो को सीख, redox reaction को सीखने में बहुत बहुत हेल्प मिलेगी, तो ये काफी यूजफुल रहा होगा आपके लिए सेशन, ठीक है।
तो बेटा ऐसे ही पढ़ते रहो और हमेशा ध्यान रखना, कभी भी मेरे बेटा हिम्मत नहीं हारनी है, खूब अच्छे से मेहनत करनी है। और आप खुद देखो, जब एक एक घंटे डेढ़ डेढ़ घंटे में आप एक टॉपिक में इतना कुछ सीख जा रहे हो, अगर बेटा ईमानदारी से जब डिटेल में पूरा पढ़ोगे हम लोगों के साथ, तो आप कितना कुछ कर सकते हो मेरे बेटा। तो इसी चीज को सोच के देखना और आप कर सकते हो, आप में दिमाग है मेरे बेटा, ठीक है ना। बस मेहनत करना मत छोड़ना, ऐसे ही पढ़ते रहो। और हम लोग तो लगे हुए हैं ना साथ में, तो मिलके फोड़ते हैं बेटा। मिलते हैं अगली क्लास में, ठीक है, और नए चैप्टर के साथ। Till then okay, tata, bye bye, love you all.